नमस्कार, आप सबका welcome है let's crack UPSC CSE में। मैं Lalit Yadav आज अपनी M Laxmikanth की क्लास में आप सबके सामने DPSP का चैप्टर लेकर के प्रेजेंट हूं और आज की क्लास में हम प्रॉपर डिस्कस करेंगे कि जो DPSP है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, वो किस तरीके से वर्क करते हैं, हमारे संविधान में उनका यूज, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उनका यूज क्या है, क्यों उनको कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया, उसके बारे में उसका जो क्रिटिसिज्म है उस वो क्यों किया जाता है और साथ ही उसके बेनिफिट्स क्या हैं, इन सब चीजों के ऊपर हम डिस्कस करते हुए आज की क्लास में चलेंगे। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। सभी दोस्त जो मेरे बारे में नहीं जानते, मैं बेसिक अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन एक दे देता हूं। मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने double M A, B Ed, M Phil, P S P H D भी परस्यूइंग है, नेट जे आर एफ क्वालिफाइड है, सी टेट क्वालिफाइड है और गोल्ड मेडलिस्ट में रहा हूं। आपको पीडीएफ चाहिए या क्लास का नोटिफिकेशन चाहिए तो ये टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी की सारी पीडीएफ जो है वो यहाँ पर अवेलेबल है Unacademy पर, जितनी भी टोटल कंप्लीट सिलेबस की पीडीएफ मैंने डाल रखी है, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल से आपको मेरी क्लास का नोटिफिकेशन भी मिलेगा, एल इसको याद रखना है। और अगर आप इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर से स्टडी करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप कंप्लीट प्रिपरेशन करें, बहुत डिटेल में स्टडी करें, तो Unacademy का सब्सक्रिप्शन आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको अभी बहुत अच्छे अच्छे ऑफर चल रहे हैं। वन ईयर के कॉम्बो कोर्स में आपको काफी डिस्काउंट मिल रहा है। ये रेफरल कोड यूज कीजिएगा L Y L I V E जब भी ज्वाइन करें। Unacademy का लर्निंग ऐप आपको मोबाइल में इंस्टॉल करना है पहले, और फिर अपना गोल सेलेक्ट करना है यूपीएससी सीएससी से। फिर ये ग्रीन कलर में गेट सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन आता है, इस पे इस पे आपको टच करेंगे तो आपको Unacademy के जो कोर्सेज हैं वो ओपन होकर के आ जाएंगे। तो दो तरीके के कोर्स हैं Unacademy पर, एक आइकोनिक है और एक प्लस का कोर्स है, ठीक। आइकोनिक में Unacademy से आपको एक मेंटर मिलता है पर्सनल गाइड करने के लिए, साथ ही आपको प्रॉपर आंसर राइटिंग, डेली आपका स्टडी प्लानर वगैरह वगैरह आपको प्रोवाइड किया जाता है। बाकी चीजें सेम है, इसीलिए थोड़ा सा फीस आइकोनिक की एक्स्ट्रा है, प्लस की थोड़ी सी कम है। लेकिन जब भी आप ज्वाइन करें ना, तो अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो ये कोड अप्लाई करना, एल वाई लाइव, याद रखिए L Y L I V E, इस कोड को अप्लाई करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट हो जाएगा फीस के अंदर, और प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी। और मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली गाइड करता हूं, one on one, direct one on one guidance आपको मेरे से मिलेगी अगर आप ये रेफरल कोड लगा करके सब्सक्रिप्शन लेते हैं। क्लासेस सभी टीचर्स की मिलेंगी, जितने भी टीचर Unacademy प्लेटफॉर्म है सब अवेलेबल आपके लिए रहेंगे, लेकिन मैं आपको पर्सनली गाइड कर दूंगा। इंपॉर्टेंट चीज वही है कि विदाउट मैनेजर, विदाउट असिस्टेंट के कोई पर टीचर अपना पर्सनल टाइम निकाल करके स्टूडेंट्स को गाइड करे तो आपकी जर्नी ज्यादा अच्छे तरीके से हो सकती है। वो काम, वो वर्क मैं करता हूं। तो अगर आप ये L Y live code apply करेंगे तो आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलेगी, आपकी डायरेक्ट बात जो है मेरे से ही होगी, ठीक है। ऑप्शनल कोर्स अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो ऑप्शनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर सेपरेट ऑप्शनल लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको L Y L I V E ये रेफरल कोड आपको अप्लाई करना है।
वन टाइम पेमेंट नहीं कर सकते तो लोन की भी फैसिलिटी है। अनअकैडमी ने आपके सबका ध्यान रखा है कि जो स्टूडेंट फाइनेंशियली इतने कैपेबल नहीं है कि वन टाइम सारी पेमेंट कर दे, तो आप मंथली मंथली ईएमआई पर भी पेमेंट कर सकते हैं। अनअकैडमी पर लोन की फैसिलिटी अवेलेबल है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, वहां से आपको मिल जाएगा। आप जब भी ऐप डाउनलोड करोगे अनअकैडमी का तो वहां से कॉल आ जाएगा आपके पास। तो जब भी कॉल आए तो उनको बताना कि लोन के थ्रू लेना है मंथली ईएमआई पर। तो इसमें भी रेफरल कोड यूज करना पड़ता है, तो ये कोड बताना LYLIVE, तो आपको लोन भी मिल जाएगा और हमारी पर्सनल गाइडेंस भी मिल जाएगी और सब्सक्रिप्शन भी आपका हो जाएगा। लेकिन ये कोड जरूर याद रखिएगा, LYLIVE, LYLIVE code यही है, क्योंकि जब तक कोड नहीं लगाओगे गाइडेंस नहीं मिल पाएगी, मैं आपको बता रहा हूं। और मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली गाइड करता हूं। नए बैच 29 दिसंबर से स्टार्ट हो रहे हैं सारे टॉप टीचर्स के, और उनके साथ आपको बुक्स भी फ्री मिलेंगी। 20 बुक का सेट है अनअकैडमी का, वो बुक्स भी आपके घर पर पहुंचा दी जाएंगी, ठीक है। हर संडे को अनअकैडमी कॉम्बैट होता है, ये रेफरल कोड यूज करके इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, LYLIVE, LYLIVE। Unacademy के ऐप पर जाइए, इसको ज्वाइन कीजिए, इस कोड से फ्री में प्राइजेस जीत सकते हैं टेस्ट देकर के, ठीक है। ये सारी बेनिफिट्स हैं। ये मेरे कोर्सेज हैं जो जनवरी में आपको स्टार्ट होते हुए दिखेंगे, तो ये रेफरल कोड याद रखिएगा, LYLIVE, code to success है। इसको कोड टू सक्सेस इसीलिए बोलते हैं क्योंकि इससे आपको प्रॉपर गाइडेंस मिल जाती है एक टीचर की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है यूपीएससी की जर्नी में उसको एग्जाम को पास करने के लिए। चलिए तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं हम चैप्टर 1, directive principles of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। तो हाउस द जोश, कैसे है भाई जोश आपका, जिंदा है कि नहीं? ये प्रॉपर ध्यान रखना, ये बाइलिंगुअल क्लास रहेगी, ठीक है, बाइलिंगुअल क्लास है ये। इसमें हम थोड़ा सा स्लाइड जो है वो इंग्लिश में ही रीड आउट करेंगे, हिंदी में प्रॉपर रीड नहीं करेंगे उनको, ठीक है। एक हाई जोश का आंसर आप सबका आना चाहिए मेरे सारे प्यारे दोस्तों का, जितने भी यहां पर अभी लाइव बने हुए हैं। जी जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बेहतरीन, गजब। चलिए तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स की बात करने से पहले थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ चलते हैं। जब हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन जब हमारा बनाया जा रहा था, संविधान बनाया जा रहा था, तो उस टाइम बहुत सारी चीजें, बहुत सारी राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स के दिमाग में थे, और उनको बहुत सारी, जब पूरे वर्ल्ड के पूरे संविधानों की उन्होंने समीक्षा की, पूरे वर्ल्ड के जो अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशन थे उनको जब उन्होंने स्टडी किया, तो उनके माइंड में ये सारी की सारी चीजें आई कि अदर अदर कंट्रीज में इतने बेटर राइट्स उन्होंने अपने सिटीजन्स को प्रोवाइड किए, क्यों ना हम भी प्रोवाइड कर दें। तो उनके माइंड में तो था कि वो इस तरीके के राइट प्रोवाइड किए जा सकते हैं, लेकिन उस टाइम क्योंकि इंडिया एक डेवलप्ड कंट्री नहीं थी, एकदम बिल्कुल नया नया आजाद हुआ था, इंडिपेंडेंट हुए थे हम अंग्रेजों से, बहुत ही गरीब कंट्री, एकदम बहुत ही पुअर कंट्री उस टाइम हम थे, तो हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं थे, इतने पैसे नहीं थे कि हम सारे के सारे राइट्स को, हर चीज को फंडामेंटल राइट्स में डाल दें, मौलिक अधिकारों में ऐड कर दें।
तो उस टाइम हमें सेलेक्टिव होना पड़ा, हमें चूज करना पड़ा कि उस टाइम के हिसाब से इनिशियली सबसे जरूरी क्या है। फॉर एग्जाम्पल, आपके सामने कई बार जब आप लाइफ में आगे ग्रो करते हैं तो आपके सामने कई बार कई सारी सिचुएशन आती है जिसमें आपके सामने कई सारे ऑप्शंस होते हैं, तो उनमें से आपको सेलेक्टिव होकर के चूज करना पड़ता है कि भाई आपको क्या करना है, क्या आपके लिए ज्यादा अर्जेंट है, क्या आपके लिए अर्जेंट नहीं है, है ना। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लेते हैं कि आप स्टडी करते हैं तो आपको एक सामने से ऑफर दिया जाए कि आप भाई डेली क्या करना चाहेंगे, डेली आपको खाना पानी रेगुलर आपको मिले, फूड आपको रेगुलर मिले, या फिर आपको डेली इंटरनेट रेगुलर चाहिए। तो फर्स्ट प्रायोरिटी क्या है? फर्स्ट प्रायोरिटी तो आपके लिए खाना पानी है, क्योंकि उसके बिना आप जिंदा नहीं रह पाएंगे, जीवित नहीं रह पाएंगे। फूड है तो आप फर्स्ट प्रायोरिटी किसको सेलेक्ट करेंगे कि फूड को, ठीक। इंटरनेट जो है वो सेकेंडरी होगी, उसके लिए आप बाद में देख सकते हैं कि हाँ चलो भाई फूड रहेंगे, खाएंगे, जिंदा रहेंगे, तो इंटरनेट के लिए तो बाद में भी हम कैपेबल होकर के ले सकते हैं। लेकिन प्रायोरिटी क्या है? प्रायोरिटी फूड रहेगी। वो अलग बात है कि आज के स्टूडेंट, आज की जनरेशन है, वो तो कहेंगे सर खाना पानी जाए भाड़ में, इंटरनेट जरूरी है, इंटरनेट चाहिए हमें, है ना, उसके बिना जिया नहीं जाएगा, तो वो अलग चीज है। लेकिन मैं आपको प्रायोरिटीज की बात कर रहा हूं। तो जब हम आजाद हुए 1947 के अंदर, तो उस समय हमारे सामने यही एक दुविधा थी, यही एक समस्या थी कि हम, हमें सारी चीजों में से वो चीजें सेलेक्ट करनी है जो बहुत जरूरी हैं, एसेंशियल हैं अभी करंट के लिए। तो उन एसेंशियल चीजों के लिए हमने फंडामेंटल राइट्स जो है वो बनाए कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 3 के अंदर। अब बहुत सारे राइट्स ऐसे थे जो फंडामेंटल राइट्स में इंक्लूड नहीं किए गए, बट उनको सिटीजन्स को, लोगों को देना बहुत जरूरी था। अगर आप वो उनको प्रोवाइड नहीं करते तो सिटीजन्स ओवरऑल अपनी ग्रोथ नहीं कर पाते और बेटर लाइफ नहीं जी पाते। अच्छी जिंदगी जीने के लिए जरूरी थे कि वो अधिकार भी इनको दिए जाएं। तो उस टाइम क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं थे, हमारे पास पैसे नहीं थे, तो हमने उनको फंडामेंटल नहीं बनाया, लेकिन उसके लिए हमने कॉन्स्टिट्यूशन में एक नया पार्ट बना दिया और जिसमें हमने DPSP के नाम से उसको जोड़ दिया, पार्ट 4, ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। और इसके अंदर हमने बेसिक बेसिक कुछ ऐसे राइट्स ऐड कर दिए जो फंडामेंटल राइट्स में हम उनको नहीं दे पाए थे, हमारे सिटीजन्स को नहीं दे पाए थे। और इसकी जिम्मेदारी, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट के ऊपर छोड़ दी गई, स्टेट के ऊपर छोड़ दी गई और राज्य को कहा गया कि भाई आपकी जिम्मेदारी है, आप इसको आगे फुलफिल करोगे जैसे जैसे आप कैपेबल होते चले जाओगे। इसको एक और एग्जाम्पल से समझते हैं कि DPSP क्या है, फंडामेंटल राइट्स क्या है। फॉर एग्जाम्पल हम एक फैमिली लेते हैं, ठीक है, यहां पर हम लेते हैं एक फैमिली।
एक फैमिली के अंदर काफी सारे लोग हैं। अब मान लेते हैं कि फैमिली में आपकी मदर है और आपके फादर हैं, या आपकी मदर को ले लेते हैं, या आप सिंगल ले लेते हैं कि आपकी मम्मी है, वो अर्न करती है, वो पैसा कमाती है, वो जॉब करती है, तो उनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है पूरी फैमिली को संभालने की। बाकी के लोग अभी नहीं करते। हो सकता है कि उनके सास ससुर हों, बुजुर्ग हो गए हों, हो सकता है कि उनके बच्चे हों जो बहुत छोटे छोटे नन्हे मन्ने प्यारे से इत्तू से बच्चे हों, है ना, मतलब अभी ग्रो कर रहे हो। तो ऐसे में फैमिली में इनकम करने वाली पर्सन एक ही है, लेकिन उसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी फैमिली की है, बहुत जरूरी। तो ऐसे में उसको क्या करना पड़ेगा, उसको अपनी जिंदगी के कई सारे फैसले कठोरता से लेने पड़ेंगे। कुछ असेंशियल जो अनिवार्य चीजें हैं उनको देखना पड़ेगा, उनको प्रायोरिटी देनी पड़ेगी, और कुछ नॉन एसेंशियल जो जरूरी तो हैं लेकिन बहुत असेंशियल नहीं है, इनिशियली सही नहीं है, तो उनको उनको सेकेंडरी रखना पड़ेगा। तो प्रायोरिटी की बात करेंगे तो प्रायोरिटी किसको देगी? अगर हम प्रायोरिटी की बात करें तो वो किसको देंगी? वो कहेंगे कि भाई हम फूड रखेंगे, मेरी सारी फैमिली है, उनका भरपेट खाना हो जाना चाहिए, ठीक है, ये तो कम से कम ऐसा हो कि तीनों टाइम पूरी फैमिली खाना खा ले, एसेंशियल हो गया, है ना। पूरी फैमिली के पास अच्छे से क्या हो, एक हाउस हो रहने के लिए, घर हो, है ना, क्लोथ्स हो, ये बेसिक बेसिक चीजें हो ताकि वो जिंदा रह सके, जीवित रह सके, असेंशियल हो गए, ठीक है। अब ये तो होगी बेसिक चीज जिसको उसको पहले फुलफिल करना है, लेकिन केवल इतना करने से आप अपनी लाइफ को ग्रो नहीं कर सकते। आपको ग्रो करने के लिए और चीजों की जरूरत पड़ेगी, जैसे आपको एजुकेशन चाहिए, है ना, आपको शिक्षा चाहिए, आपको खेलने के लिए जगह चाहिए, प्लेग्राउंड चाहिए, कोचिंग करना है आपको, मान लेते हैं एक क्रिकेटर बनना है, फुटबॉलर बनना है, तो उसके लिए आपको कोचिंग करना है, जाना है, है ना, और आगे इंफॉर्मेशन लेनी है तो आपको मोबाइल या टीवी, इलेक्ट्रॉनिक्स चीजें चाहिए। तो ऐसे में आप वो क्या करेंगी, सेकेंडरी चीजें रखेंगी। सेकेंडरी प्रायोरिटी किस चीज को देंगे, फिर वो देंगे कि हाँ भाई ठीक है, अब ये चीजें हो गई तो एजुकेशन भी हमें करनी है, ठीक है। एजुकेशन के साथ साथ बच्चों के डेवलपमेंट के लिए उनको हमें इंटरनेट भी प्रोवाइड करना है, ठीक है, इंटरनेट भी प्रोवाइड करना है उनको, पूरे ओवरऑल पर्सनैलिटी को डेवलप करने के लिए उनको हो सकता है कि घुमाने ले जाना पड़े, स्पोर्ट्स की एक्टिविटी कराना पड़े, है ना, तो इसमें भी उनको करने की जरूरत है। लेकिन इस चीज को समझिए, ये चीजें सेकेंडरी में होगी, ये असेंशियल है, इनके बिना आप जिंदा नहीं रह सकते। तो फंडामेंटल राइट सेम इसी तरीके से वर्क करते हैं कि वो असेंशियल है, उनके बिना आपका खुद का कोई अस्तित्व नहीं है, ठीक है, आपका खुद की कोई इंडिविजुअलिटी नहीं रहेगी, आप एंड हो जाएंगे अगर फंडामेंटल राइट नहीं होंगे तो। तो फंडामेंटल राइट्स में वो चीजें रखी गई असेंशियल, फैमिली की तरह, फूड की तरह। फिर सेकेंडरी चीजें जो आपकी लाइफ को बेटर करते हैं, जो और अच्छा बनाते हैं और आगे ग्रो करते हैं, है ना, लाइफ को मस्त बनाते हैं, जिंदगी जीने का मजा आता है जिसमें, वो चीजें होती है सेकेंडरी। तो वो कब आएंगी?
जब आपके पास कैपेसिटी होगी, पैसा होगा, और ज्यादा अर्निंग करेंगे, है ना। तो जैसे हो सकता है कि एक ही सिंगल पर्सन पैसा कमा रहा है तो उसके पास इतना ही पैसा हो कि वो असेंशियल चीजें दे पाए, लेकिन उस पर्सन को लगता है कि यार मेरा बाद में प्रमोशन होगा, मेरी सैलरी बढ़ेगी, हो सकता है कि मेरे साथ मेरे पति या हम दोनों मिलकर के जॉब करने लग जाएं तो और पैसा आएगा। जब और पैसा होगा तो उनकी जिम्मेदारी है कि अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन भी दें, अच्छी उनको इंटरनेट फैसिलिटी और ये बाकी चीजें भी प्रोवाइड करें ताकि वो और ग्रो कर पाए, दूसरे लोगों के मुकाबले पीछे ना हो जाए, गाड़ी भी लेकर के दें, है ना, गाड़ी में घूमने का भी सिखाएं वगैरह वगैरह। तो सेम यही काम स्टेट के ऊपर था, ऐसा ही चीज थी 1947 के टाइम। हमें सेलेक्ट करना पड़ा कि अभी जरूरी क्या है, तो उनको हमने फंडामेंटल राइट्स में रख दिया। बाकी चीजें जो जरूरी तो हैं लेकिन अभी हम उनको अगर नहीं भी रखेंगे तो काम चल जाएगा, उनके बिना काम चल जाता है, है ना। तो वो उनको हमने रखा DPSP में, लेकिन हमें पता था कि अभी तो गरीब है, हमेशा गरीब थोड़ी रहेंगे भाई। जो आप अभी गरीब हो तो आगे थोड़ी गरीब रहोगे, आगे तो ग्रो करोगे, कोशिश करोगे ना आगे बढ़ने की। तो हमें भी पता था कि हमारा राष्ट्र, हमारा देश विकास करेगा, आगे ग्रो करेगा। तो जब ग्रो करेगा तो सरकारें ये काम भी करेंगी, ये काम करना भी जरूरी हो जाएगा। क्यों? अगर ये बेटरमेंट नहीं करेंगी, लाइफ को बेटर नहीं बनाएंगे, क्वालिटी वाली लाइफ नहीं प्रोवाइड करेंगे, तो लोग क्या है, वोट नहीं देंगे सरकार को। लोग वोट किसको देते हैं? जनता जनार्दन जो है, हम लोग वोट किसको देंगे? हम वोट उनको देंगे ना जो हमारी लाइफ को बेटर बनाए। तो अल्टीमेटली ये करना भी एक तरीके से गवर्नमेंट के लिए जरूरी हो गया कि भैया अगर सत्ता में बने रहना है तो आपको इनको भी फॉलो करना पड़ेगा, DPSP को। बस, तो इतना ही मतलब था। ये मैंडेटरी है, ये मैंडेटरी नहीं है, ठीक, ये जुड़ी जस्टिसिएबल है, ये नॉन जस्टिसिएबल है, इस तरीके की चीजें हैं। अब एक एक करके इनको हम आगे बढ़ते हुए देखते हैं, खोल करके समझते हैं कि क्या क्या चीजें हैं जो आपको स्लाइड्स में दी गई हैं। ये एक छोटा सा बैकग्राउंड मैंने आपको दिया कि ये क्या क्या चीजें थी। अब एक इंपॉर्टेंट चीज, कई बार एमसीक्यू टाइप के एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है, जब एमसीक्यूज होते हैं ना तो ये जरूर पूछ लिया जाता है कि नीति निदेशक तत्व DPSP संविधान के किस भाग में है। एक सिंपल वन लाइनर क्वेश्चन भी दे सकते हैं और उसमें आपको दे देंगे part A one two three four S five. तो आपको ध्यान रखना है कि पार्ट फोर के अंदर है तो इसको इंपॉर्टेंट कर लेना है, जिसके ऊपर मैं सर्कल लगाऊं वो आपका नोट्स हो गया, नोट्स बनाते हुए चलना है, इतना ही नोट्स आपको बनना है। दूसरा, उसमें कितने आर्टिकल हैं, तो आर्टिकल 36 से आर्टिकल 51 तक, ठीक है, आर्टिकल 51 तक ये आर्टिकल है किसके अंदर, हमारे DPSP में नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट हो गया अगर आप एमसीक्यू के अंतर्गत रखना चाहते हैं, चीजों को देखना चाहते हैं। अब एक बार कई बार ये भी सवाल आ जाता है कि ये DPSP आखिरकार आए कहां से, क्या इंडिया ने खुद से पैदा किए?
क्या इंडिया ने खुद से बनाए? तो आप सबको पता है कि हम तो उस टाइम पूरे वर्ल्ड का टूर कर रहे थे, पूरे वर्ल्ड के कॉन्स्टिट्यूशंस को हमने अच्छे से स्टडी किया और वहां से हम देख रहे थे, उनको चेक कर रहे थे कि भैया कौन कौन सा चीज आपके कॉन्स्टिट्यूशन में अच्छी है जिसको हम ले सकते हैं। तो ऐसे ही DPSP नीति निर्देशक तत्व भी हमने एक दूसरी कंट्री जिसका नाम था आयरलैंड, वहां से हमने लिया, ठीक है, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन उसको लिया, आयरलैंड का संविधान यहां से हमने इसको लिया, यह भी इंपॉर्टेंट हो गया, इसको भी नोट्स में लिख लेना है, ठीक। अब आयरलैंड के पास भी ओरिजिनली नहीं थे, उन्होंने स्पेन के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया था, ठीक है, स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन से आयरलैंड ने लिया, आयरलैंड से हमने ले लिया, हमने थोड़ा और बेटर बनाया, थोड़ा और अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग, अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग उसमें मॉडिफाई करते हुए उसको ज्वाइन किया, उसको कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ दिया। इंडिया है, हम तो जुगाड़ू हैं, हर चीज का जुगाड़ कर लेते हैं, बढ़िया तरीके से जुगाड़ कर लेते हैं, तो इसका जुगाड़ भी हमने अच्छे से किया। और ये एक बहुत आमतौर पर कहा जाता है कि ये यूजलेस है, बहुत सारे लोग बोलते हैं, लेकिन समझना कि बिल्कुल यूजलेस नहीं है। जितना इंपॉर्टेंस फंडामेंटल राइट्स का है उतना ही इंपॉर्टेंस आपका DPSP का भी है, नीति निर्देशक तत्वों का भी है। इवन मैं तो ये कहूंगा कि अगर किसी सरकार को, किसी गवर्नमेंट को अगर दोबारा से पावर में आना है, दोबारा से जीतना है, तो उसको DPSP के लिए, DPSP को कंसिडर करते हुए, ध्यान में रखते हुए ही वर्क करना पड़ेगा, नहीं तो सरकार नहीं आ पाएगी। कैसे, उसको हम आगे एक्सप्लेन करेंगे। मैं आपको बस माइंड में एक चीज डालना चाह रहा था ताकि आपको पता रहे। अब एक चीज समझिए कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, जब नाम ही डायरेक्टिव है, फंडामेंटल राइट्स का मतलब फंडामेंटल, मूल, डायरेक्टिव, नाम से ही पता चलता है कि दिशा देने वाले हैं, डायरेक्शन देने वाले हैं, है ना। The phrase directive principle of state policy denotes the ideals that the state should keep in mind while formulating policies and enacting laws. Simple सी चीज है, अगर आपसे मेंस में क्वेश्चन आ जाए तो इस लाइन को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए चलना है, जब DPSP को एक्सप्लेन करने के लिए आपसे पूछ लिया जाए तो। DPSP की जब भी हम बात करते हैं तो नाम से ही क्लियर ये होता है कि ये कुछ ऐसे सिद्धांत, कुछ ऐसे नियम, कुछ ऐसी चीजों का समूह है जिनको आप जब भी कानून बनाएंगे, जब भी देश का शासन चलाएंगे, तो आपको उनका ध्यान रखना है, उनको फॉलो करते हुए चलना है, वो रूल रेगुलेशन बनाने हैं। फॉर एग्जाम्पल, इसको समझिएगा बड़े ही ध्यान से, इसको भी समझाता हूं आपकी रियल लाइफ के साथ जोड़ करके। मान लेते हैं कि इसको भी हम फैमिली के साथ जोड़ते हैं। अब फैमिली के साथ जोड़ोगे, अब फैमिली आपके लिए कुछ चीजें आपको मान लेते हैं कि स्टडी करने के लिए बाहर भेजते हैं। आप सारे यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं, आप सब लोग अपने घर से बाहर मान लेते हैं कि आए, किसी भी एरिया में गए, वहां पर जाकर के तैयारी करने लग गए, बेंगलोर, दिल्ली, जहां पर भी आपका मन हुआ। अब जब वहां पर आते हैं तो ऐसे में कुछ चीजें हैं जो आपकी फैमिली आपको बहुत स्ट्रिक्टली बोलती है कि भैया ये चीज तो करनी ही नहीं है, है ना। वो आपको क्या बोलते हैं कि जाओ बेटा अल्कोहल यूज मत करना, है ना, टोबैको यूज मत करना, स्मोकिंग मत करना, इस तरीके की चीजें वो बोलते हैं, है ना। उन्होंने वो कहते हैं कि स्टडी पे फोकस रखना, ठीक। तो वो उस तरीके की चीजों की आपसे एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, वो आपको डायरेक्शंस देते हैं। आपकी फैमिली बार बार फोन करती है आपको, है ना, और फोन करके आपका ध्यान रखती है और वो पूछती है हाँ बच्चा कैसे हो, खाना खाया कि नहीं खाया, है ना, पढ़ाई कैसी चल रही है, स्टडी कैसे चल रही है। वो अलग बात है कि हम लोग इरिटेट हो जाते हैं, क्या यार मम्मी पापा बार बार फोन कर करके परेशान कर देते हो यार, कितनी बार पूछोगे, चलो फोन रखो, अरे हमें बात करनी किसी और से, इंपॉर्टेंट पर्सन है अभी लाइफ में, उससे भी बात करनी है। वो बार बार आपको डायरेक्शंस दे रहे होते हैं कि देखो बेटा ज्यादा खर्चा नहीं करना, ज्यादा पैसा वेस्ट नहीं करना, है ना, इधर उधर नहीं जाना, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में अभी थोड़े टाइम नहीं पड़ना, जिंदगी को अच्छा बनाना है तो पढ़ाई पे फोकस करना है थोड़ा सा। इस तरीके की चीजें वो आपको देते हैं, डायरेक्शंस देते हैं। क्यों देते हैं? क्योंकि उनको लगता है कि वो समझदार हैं, वो कैपेबल है और वो अपने बच्चों को एक बेटर लाइफ, एक बेटर दिशा दिखाएं। तो जिस तरीके से वो डायरेक्शंस देते हैं, वो डायरेक्शन देते तो हैं लेकिन वो तानाशाह नहीं है, डिक्टेटर नहीं है आपके ऊपर कि भैया मैंने बोल दिया तो यही बोल दिया, करना है तो करना ही है, है ना, कि मैंने बोल दिया कि तेरे को कमरे में रहना है तो कमरे में ही रहेगा, मैंने बोल दिया कि तू अब स्मोकिंग ड्रिंकिंग नहीं करेगा तो नहीं ही करेगा, मैंने बोल दिया कि तू गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं बनाएगा या बनाएगी तो नहीं बनाएगी। वो सिर्फ आपको डायरेक्शंस देते हैं, डायरेक्शन देते हैं कि भैया ऐसा नहीं करना। वो मानना ना मानना आपके ऊपर रहते हैं, ठीक है, आप मानते हैं कि नहीं मानते। जो लोग उनको फॉलो कर जाते हैं वो सक्सेसफुल हो जाते हैं, जो फॉलो नहीं करते वो कहीं ना कहीं उलझ भी जाते हैं। तो सेम DPSP इसी तरीके के डायरेक्शंस है, ठीक है। वो डायरेक्शंस क्या है कि वो फैमिली आपको डायरेक्शंस देती है कि बच्चों देखो लाइफ में आगे बढ़ना है तो आगे बढ़ते समय इन कुछ चीजों का ध्यान रखो, इन चीजों को ध्यान रखते हुए चलना ताकि तुम्हारी लाइफ बेटर हो सके, और तुम्हारी लाइफ बेटर होगी तो तुम दूसरों की लाइफ को बेटर बना सको। सेम ऐसे ही डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं वो स्टेट यानी कि सरकार के लिए, गवर्नमेंट के लिए, है ना, उनके लिए एक निर्देश हैं। उनको ये बोलते हैं कि देखो आप अपना शासन चलाने हैं, लेकिन आप जब भी अपना शासन चलाओगे तो ये कुछ बुनियादी चीजें हैं, इनको ध्यान में रखना। इनको ध्यान में रखोगे तो तुम्हारा शासन भी अच्छा रहेगा और तुम्हारी जो जनता है वो भी खुश रहेगी, उसकी जिंदगी भी बेटर होगी, उसकी जिंदगी भी अच्छी हो जाएगी। लेकिन वो फोर्स नहीं करते कि भाई तुझे मानना ही मानना है। वो कहते हैं कि मानना तो ठीक है, नहीं मानना तो मत मानो, नहीं मानोगे तो क्या होगा, लोग वोट नहीं देंगे, सरकार नहीं बनेगी, ठीक है, सेम चीज है ना। तो मानोगे तो अच्छा है, नहीं मानोगे तो बुरा होगा, दोनों के लिए बुरा होगा। तो अल्टीमेटली हर कोई चाहता है कि उसकी लाइफ बेटर हो, अच्छी हो, आगे बढ़े, तो ऐसे में सरकार को मानना पड़ता है। तो ये एक डायरेक्शन है, केवल दिशा निर्देश है कि सरकार को, स्टेट को किस तरीके से काम करना चाहिए, ठीक है। एक दिशा निर्देश, उनके ऊपर बाइंडिंग नहीं है, लेकिन एक डायरेक्शन उनको दे दी गई। सिंपल सी चीज थी।
उम्मीद कर रहा हूं कि मैं बहुत बेसिक तरीके से आपको समझा रहा हूं। मैं ये मान करके समझा रहा हूं कि मेरे सारे प्यारे बच्चे आज पहली बार क्लास में आए हैं और फर्स्ट टाइम वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को स्टडी कर रहे हैं, इसलिए मैं बिल्कुल बच्चों की तरह आपको समझा रहा हूं कि ताकि आपको एक अंडरस्टैंडिंग जो डेवलप हो वो बेसिक से एडवांस लेवल पर जाए, है ना। वो बहुत फास्ट फॉरवर्ड वाली चीजों में नहीं चलेंगे। इसका बेनिफिट ये रहेगा कि एक बार आपने क्लास कर ली ना तो उसके बाद आप भूलोगे नहीं इस चीज को, माइंड में हमेशा रहेगा, ठीक है। तो ये बेसिकली सेम क्या है, these are the constitutional instructions और रिकमेंडेशंस टू द स्टेट, ठीक है, in legislative, executive, administrative matter. कहने का मतलब सेम वही चीजें जो मैंने आपको बताया कि राज्य के लिए कुछ सिफारिशें हैं, जो भी वो काम करे वो इनको बेस बना करके करे। अब राज्य क्या है, स्टेट क्या है, इस चीज को समझिए। जब भी हम स्टेट की बात करते हैं तो स्टेट जो राज्य वर्ड है ना, स्टेट, इनकी डेफिनेशन आपको दो आर्टिकल्स में मिलेंगी। एक जो आर्टिकल 12 है उसमें आपको मिल जाएगी, ठीक है, और एक आर्टिकल 36 जो है उसमें मिल जाएगी। यानी कि एक तो जिसमें आपका फंडामेंटल राइट्स स्टार्ट होते हैं, मौलिक अधिकार याद है ना आपको सबको, पढ़ाए थे मैंने आपको कि फंडामेंटल राइट्स में जो आपने सारे देखे आर्टिकल 12 से वो शुरू होते हैं, ठीक है, तो उसमें कुछ परिभाषाएं डेफिनेशन दी गई है स्टेट की। सेम वैसी डेफिनेशन आपको आर्टिकल 36 में भी मिलेगी। इसका मतलब क्या हुआ, स्टेट हुआ क्या क्या, राज्य क्या हुआ। तो राज्य की जब हम बात करते हैं तो फॉर एग्जांपल मैं आपको मोटा मोटा तीन चार चीजें बताता हूं, उसको समझना, ठीक है, कि क्या हो गया। एग्जीक्यूटिव हो गया, एग्जीक्यूटिव जिसको क्या बोलते हैं, कार्यपालिका। अब ये कार्यपालिका कहां होती है मेरे दोस्त? कार्यपालिका तो सेंटर में भी होती है और स्टेट में भी होती है, तो इसमें दोनों आ गए, केंद्र और राज्य, ठीक है, केंद्र और राज्य, यानी कि सेंटर और स्टेट दोनों इसके अंदर इंक्लूड हो गए। दूसरी चीज, और ये लोकल लेवल की कार्यपालिका जो एग्जीक्यूटिव है वो भी आ गए। इसका मतलब जो मंत्री परिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, है ना, उनकी जो परिषद है वो इसके अंतर्गत आ गई। दूसरी चीज की हम बात करेंगे लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर में मतलब विधायिका। अब विधायिका आपको कहां कहां देखने को मिलती है? तो विधायिका भी आप देखोगे कि दो लेवल पर मिलती है, सेंटर के लेवल पर और राज्य के लेवल पर। सेंटर के लेवल पर इसको हम क्या बोलते हैं? संसद, है ना, पार्लियामेंट बोलते हैं, पार्लियामेंट बोलते हैं। अब ऐसे ही राज्य के स्तर पर इसको हम क्या बोलते हैं? विधान मंडल, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? विधान मंडल, विधान मंडल, राज्य विधानमंडल यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर, स्टेट लेजिस्लेचर।
ये भी आ गए। यानी कि हर राज्य की जो विधानसभा है या और जिनमें विधान परिषद है वो, और संसद, लोकसभा, राज्यसभा, वो कोई भी कानून बनाएंगे, कोई भी रूल रेगुलेशन बनाएंगे, तो उन रूल रेगुलेशन को बनाते टाइम आपको DPSP का ध्यान रखना है, नीति निर्देशक तत्वों का ध्यान रखना है। कोई भी सरकार, चाहे वो केंद्र की सरकार हो चाहे राज्य की सरकार हो, अगर कोई पॉलिसी बना रही है, कोई काम को एग्जीक्यूट कर रही है, क्रियान्वित कर रही है, ठीक है, तो उसको काम करते टाइम उसको DPSP, नीति निर्देशक तत्वों का ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसे ही तीसरी चीज की जब हम बात करेंगे तो स्टेट में इनकी जितनी भी एजेंसीज हैं, ठीक है, एजेंसीज, आपने नाम सुना है एजेंसीज, इनकी जितनी भी यानी कि इनसे रिलेटेड जितनी भी संस्थाएं हैं वो इसके अंतर्गत आपको देखने को मिलेंगी, है ना। जरा मैं एक बार कमेंट बॉक्स देख रहा हूं, मेरे सारे प्यारे दोस्त जल्दी से बताइए कि कौन-कौन इसके अंतर्गत आते हैं। तो जैसे हम लोकल गवर्नमेंट ले लेते हैं, ठीक है, लोकल गवर्नमेंट, इसको हम बोलते हैं स्थानीय शासन, स्थानीय शासन। अब स्थानीय शासन में क्या क्या आ गया मेरे दोस्त? पंचायती राज, और ग्रामीण क्षेत्र के लिए पंचायती राज आ गया, और अर्बन क्षेत्र के, शहरी क्षेत्रों के लिए म्युनिसिपैलिटीज, न्याय नगर पालिका, नगर निगम, ये सब कुछ जो है इसके अंतर्गत आ गए। यहां से इसका स्क्रीनशॉट लेते हुए चले जाना मेरे सारे दोस्त, ठीक है, ये हो गए। और इनके जितने भी एजेंसीज हैं, ठीक है, जैसे कि एलआईसी हो गई, या कोई ऐसे अंग जो सरकार से का हिस्सा है, उनसे मान्यता प्राप्त है, है ना, वो सब इसके अंतर्गत आते हैं। तो कहने का मतलब ये कोई भी काम करेंगे, ये अपना काम करते टाइम ये देखेंगे कि DPSP को किस तरीके से हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, नीति निर्देशक तत्वों को हम किस तरीके से पालन कर सकते हैं। ये बेसिक सी चीज है। आर्टिकल 36 में स्टेट की डेफिनेशन आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, फंडामेंटल राइट और इसमें दोनों में, इसमें ये सारे के सारे सम्मिलित हो गए, सम्मिलित हो गए, जैसे मैंने आपको बताया लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव ऑर्गन्स, ठीक, सभी तरीके की गवर्नमेंट और पब्लिक अथॉरिटीज इसमें आ गई। अब कुछ इसकी विशेषताएं हैं, इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं, उनको हम देख लें कि क्या क्या है। तो उन स्पेसिफिकेशंस को अगर आप चाहोगे तो इनको थोड़ा सा ही, इतना ज्यादा वो नहीं देना, क्योंकि इसके बाद जब हम इनका क्रिटिसिज्म देखेंगे, जब इन, हम इनकी आलोचना देखेंगे, तो उस आलोचना के टाइम इन स्पेसिफिकेशंस का जिक्र, वर्णन एक बार दोबारा से आएगा, तब उसमें हम डिटेल में एक एक चीज को चेक करते हुए यहां पर चलेंगे, ठीक है। जिंदा है कि नहीं? थोड़ा सा मैं बहुत बेसिक से चला रहा हूं, बहुत फास्ट फॉरवर्ड नहीं है, बहुत बेस लेवल से आपको समझाते हुए चल रहा हूं कि आप सब लोग हमारे प्यारे से नन्हे नन्हे से बच्चे हैं जो अभी तैयारी करना स्टार्ट किए, ये मान करके मैं करा रहा हूं, इसका बेनिफिट सभी को होगा, ठीक है। चलिए, निदेशक तत्वों के बारे में कहा जाता है कि directive principles resembles the instrument of instructions.
Enumerated in the government of India act 1935, ठीक है। देखो 1935 का जो एक्ट था तो उस टाइम ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो हमारे इंडिया के ऊपर रूल करती थी। आपको याद होगा कि 1857 के रिवोल्ट के बाद जो 1858 का अधिनियम आया, 1858 का जो एक्ट आया, उससे सारी की सारी पावर ब्रिटेन, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उससे निकल करके ब्रिटेन के क्राउन के पास चली गई। अब ब्रिटेन की संसद, बेसिकली पार्लियामेंट, वो भारत के ऊपर रूल करती थी, वो भारत में कैसा वर्क किया जाए उसके लिए रूल रेगुलेशन डिसाइड करती थी। तो 1935 का जो एक्ट बना था बहुत बड़ा एक्ट था, उसी के बेस पर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें मैक्सिमम प्रोविजन वहां से हमने लिए। तो उस एक्ट के जब बना तो उस एक्ट में ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या करती थी कि जो गवर्नर जनरल थे भारत के, ठीक है, और उन सबको कुछ डायरेक्शंस वो प्रोवाइड करते थे अपनी तरफ से कि देखो भैया ये हमारी तरफ से डायरेक्शंस है, इसको फॉलो करो, इन डायरेक्शंस को फॉलो करते हुए आप वर्क करो ताकि हम अपना और ज्यादा यहां पर एक्सपेंड कर पाए। तो उसी तरीके के डायरेक्शंस को एक माना जाता है कि DPSP उसी तरीके के डायरेक्शंस है जो उस टाइम दिए जाते थे, ठीक है, और कुछ नहीं है, इसको छोड़ देना है, ठीक। ये सारी की सारी चीजें आप छोड़ दीजिए, स्किप कर दीजिए, आपके लिए काम की नहीं है। जो चीजें काम की होंगी उन्हीं को मैं आपको यहां पर कराऊंगा, जो काम की नहीं होंगी उनको हम छोड़ते हुए चले जाएंगे। दूसरी चीज जो इंपॉर्टेंट थी उसको समझना है मेरे प्यारे दोस्तों, सारे के सारे जो नए दोस्त आए हैं वो लाइक शेयर करते हुए आना है, लाइक शेयर रुकना नहीं चाहिए, लाइक शेयर धड़ाधड़ धड़ाधड़ धमाधम धमाधम करते हुए चले जाना है, लाइक शेयर छोड़ना नहीं चाहिए। दूसरी चीज क्या है कि ये ऐसे राइट है comprehensive economic social and political programme for a modern democratic state. इस चीज को समझिए। फंडामेंटल राइट्स जो हैं, मौलिक अधिकार, वो केवल आपको एक, एक तरीके से इंडिविजुअल राइट्स देते हैं, आपकी खुद की डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करते हैं। लेकिन जो DPSP है, नीति निर्देशक तत्व है, ये पूरे समाज, पूरी सोसाइटी, पूरे के पूरे इंडिया, उसके जितने भी लोग हैं उन सबकी ओवरऑल डेवलपमेंट की बात करते हैं, और इसलिए ये उन सबके लिए ऐसे राइट्स भी प्रोवाइड करते हैं जो कि फंडामेंटल राइट्स में नहीं है। इस चीज को समझना, जब भी हम बात करते हैं ना तो फंडामेंटल राइट्स और दूसरा DPSP, इस चीज को समझिए। तो फंडामेंटल राइट्स को हम क्या बोलते हैं, ये किस तरीके के अधिकार हैं, ये पॉलिटिकल राइट है, ये पॉलिटिकल राइट्स हैं, इनको हम राजनीतिक अधिकार भी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलेंगे, राजनीतिक अधिकार मेरे दोस्त। जो DPSP है इनको हम सोशियो इकोनॉमिक राइट बोलते हैं, सोशियो इकोनॉमिक, इकोनॉमिक राइट यानी कि सामाजिक आर्थिक अधिकार, सामाजिक आर्थिक अधिकार आपको देखने को मिलते हैं, आर्थिक अधिकार। तो आपको समाज में जब डेवलपमेंट करना है, बड़ा होना है, आगे बढ़ना है, तो आपके पास सामाजिक आर्थिक अधिकार भी होने चाहिए, है ना। किस तरीके से कि किसी के पास इतना पैसा एक साथ ना हो कि कोई तो बहुत ज्यादा अमीर हो जाए और कोई बिल्कुल गरीब हो जाए। सोसाइटी में सबको इक्वल राइट्स जो हैं, इक्वल वर्क करने की अपॉर्चुनिटीज उनको मिले, है ना। जो लोग कमजोर हैं उनकी हेल्प करने के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजन किए जाएं, ठीक, इस तरीके की चीजें। तो वो सोशल इकोनॉमिक वर्क किस तरीके से करना है, उसके घंटे क्या होंगे, उनकी जो सिचुएशन है, परिस्थितियां वो कैसी होगी, इन सब चीजों के ऊपर ध्यान रखने का चीजें जो है वो आपको सोशल इकोनॉमिक राइट्स के अंदर देखने को मिलता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी जो इसको आपको देखना है। अब इनका मुख्य एम क्या है? वेलफेयर स्टेट, ठीक है, वेलफेयर स्टेट बनाने का है, पुलिस स्टेट नहीं। अब समझिए कि क्या है। जब हम आजाद नहीं हुए थे, जब हम गुलाम थे, जब हम कॉलोनी थे अंग्रेजों की, तो अंग्रेज लोगों ने हमारे ऊपर बहुत खतरनाक तरीके से जुल्म किए। आप सभी को, हम जितने भी हमारे आप, अगर आपके कोई बुजुर्ग लोग हैं जो जिंदा हैं अभी इस समय, अगर आप उनसे सुनोगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत ज्यादा टॉर्चर करते थे। लाइफ जो है फ्री थी ही नहीं, आपके पास कोई राइट्स ही नहीं थे। ब्रिटिश जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो जो कहता वही उनको करना पड़ता था सभी लोगों को। अगर कोई उनके अगेंस्ट जाता तो आप सबको पता है वो क्या करते थे, वो उनको फांसी की सजा दे देते थे या गोली मार देते थे तुरंत, shoot at sight. Human life की कोई वैल्यू नहीं थी, और लाइफ की वैल्यू नहीं थी तो आप समझिए कि उनकी बेटर लाइफ के लिए तो वो सोचेंगे ही नहीं, है ना। वो एडमिनिस्ट्रेशन क्या सोचेगा कि कैसे भी करके यहां के सारे रिसोर्सेज को हम ले जाएं, पैसा कमा ले, इनका शोषण करें, इनके पास जितनी भी संपत्ति है जायदाद छीन ले जाएं। ये उस तरीके का है जिस तरीके का आपने मदर इंडिया टाइप की फिल्म देखी होगी ना। मदर इंडिया टाइप में एक वो साहूकार होते हैं, एक जो पर्सन होते हैं, वो एक्सप्लॉइटेशन करते हैं गांव के सारे लोगों का, आपने अगर देखी हो तो उसी तरीके के हैं ये डॉन मुगैम्बो टाइप के, मुगैम्बो मुगैम्बो खुश हुआ है, जो इस तरीके के साकाल फिल्मों में आप देखते हैं, तो ये उस तरीके के पुलिस स्टेट होता है, उसमें वो जैसे कह देते हैं वैसा करना पड़ता है, नहीं तो आपकी लाइफ कुछ नहीं हो सकेगी। तो उससे हमने एक चीज सीखी, हमने एक्सपीरियंस किया, हमें ये समझ में आया कि लोगों की लाइफ को बेटर बनाने की भी जरूरत है, और ये बेटर बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? इसको स्टेट को लेनी पड़ेगी, राज्य को लेनी पड़ेगी। राज्य को ऐसे डायरेक्शंस दें कि वो चाह करके भी गलत हो ही ना सके।
कुछ ऐसे रूल, कुछ ऐसे चीजें उनके लिए बना दी जाए कि वो उन्हीं को ही फॉलो करे, वो डिक्टेटर नहीं बन सके, अपने आप से डिक्टेटरशिप तानाशाह ना बन सके, ठीक है। और वेलफेयर स्टेट उसको डिसाइड किया जा सके। वेलफेयर स्टेट, कल्याणकारी राज्य, कल्याणकारी राज्य का मतलब जो सभी लोगों के बेटरमेंट के लिए सोचता हो, किसी एक पर्सन के बेटरमेंट के लिए नहीं सोचता हो, जिसका उद्देश्य, जिसका एम सोसाइटी के अंदर, कंट्री के अंदर रहने वाले लास्ट पर्सन तक भी डेवलपमेंट और राइट्स पहुंचाने का हो, सबको इक्वल राइट्स प्रोवाइड करने का हो, इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने का उनको हो। तो ऐसा तभी हो पाएगा जब गवर्नमेंट जो है, स्टेट जो है, वेलफेयर स्टेट के रूप में वर्क करे, कल्याणकारी राज्य के लिए काम करे, लोगों को हेल्प करे। तो ये चीजें आपने देखा ना, उस टाइम मान लेते जब आप, जब हम लोग आ, वो थे, गुलाम थे, आपको स्टडी करनी होती है। फॉर एग्जाम्पल आपको स्टडी करनी थी, अब स्टडी के लिए पैसा नहीं है, लेकिन आपका ड्रीम था कि भाई हम फॉरेन जाएं, विदेश में जाकर के बैरिस्टर बन करके आए, हम भी वहां से लो करें। अब पैसा चाहिए उसके लिए, तो पैसा कैसे मिलता? तो उसके लिए आप ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास, एडमिनिस्ट्रेशन के पास जाते और उनको बोलते कि सर है ना, I want to do my higher studies from your country या अदर का foreign country, please give me some loan, I will repay when I am capable, मतलब जब भी मैं कैपेबल होऊंगा तो मैं आपको वो वापस दे दूंगा। तो ब्रिटिश लोग तो आपको इतने अच्छे तो थे नहीं थे कि वो आपको लोन देते आपको स्टडी करने के लिए, स्टडी करके जाकर के अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए। बहुत ज्यादा तू स्टडी करेगा, तू जाएगा बाहर, तूने देखा है अपने आप को, मारपीट करके वहीं पे भगा देते थे। तो वो तो पुलिस स्टेट हो गया था। लेकिन आज के सिनेरियो में आप देखोगे जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तब आपको फॉरेन में स्टडी करना है या कोई भी काम करना है तो गवर्नमेंट आपको एजुकेशन लोन प्रोवाइड करती है। आपको जाना है एजुकेशन लोन के लिए रिक्वेस्ट डालनी है तो गवर्नमेंट आपको एजुकेशन लोन प्रोवाइड कर देती है। आप उस एजुकेशन लोन को लेकर के आप अलग-अलग स्टेट्स में, अलग-अलग कंट्रीज में कहीं से भी जाकर के हायर एजुकेशन कर सकते हैं। तो वो वेलफेयर स्टेट है। क्यों? क्योंकि हमारी गवर्नमेंट, हमारा स्टेट चाहता है कि आप पढ़ें, आप आगे बढ़ें, है ना, आप अच्छा अपना वेलफेयर करें, आप खुद को आगे लेकर के जाएं। लेकिन जो पुलिस स्टेट था वो नहीं चाहता था, समझ रहे हैं? तो बेसिकली वेलफेयर स्टेट का मतलब यही है। तो इस वेलफेयर स्टेट को एस्टेब्लिश करने में DPSP का सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। जो आ, नीति निदेशक तत्व हैं वो इसमें सबसे बड़ी भूमिका निभाते हैं। अब एक और चीज समझना है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के बारे में, उसका जो एक फीचर है उसको कहा जाता है गैर न्यायोचित। इसको समझना, नॉन जस्टिसिएबल इन नेचर। देखो मैं जिसको सर्कल कर रहा हूं ना मेरे दोस्त, वो आपका नोट्स हो गया। पॉइंटेड फॉर्म में नोट्स बनाने हैं। जब भी आपको नोट्स बनाने तो पॉइंट्स में बनाना है, कम कम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें, line of book out of book नहीं करना है, ठीक है। तो मैं आपके लिए ये वर्क साथ के साथ करते चल रहा हूं ताकि आपके नोट्स भी रेडी होते हुए चलें, आपको ज्यादा बार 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 पूरी बुक ना पढ़नी पड़े। तो नॉन जस्टिसिएबल इन नेचर है, इस चीज को समझिए। नॉन जस्टिसिएबल का मतलब क्या है, गैर न्यायिक क्या है, इसका मतलब समझिए। मान लीजिए एक नीति निर्देशक तत्व है, ठीक है, एक डायरेक्टिव प्रिंसिपल ले लेते हैं, उसमें यह लिखा गया है कि सरकार यह प्रयास करेगी कि मादक पदार्थों पर रोक लगाए, जो अल्कोहल है उसके यूज को रिस्ट्रिक्ट करे, गवर्नमेंट ये काम करेगी। और एक ऐसा DPSP हमारे पास है भी। अब अगर गवर्नमेंट वो अल्कोहल को प्रमोट करे और उसको रिस्ट्रिक्ट ना करे, तो आप कोर्ट में गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा नहीं सकते कि देखो DPSP में लिखा था कि मादक पदार्थों के सेवन को कम से कम किया जाए, लेकिन सरकार तो उसको कम बैन कर ही नहीं रही, सरकार तो उसको प्रमोट कर रही है। क्यों? क्योंकि सरकार को इससे बड़ा रिवेन्यू मिलता है, बड़ा पैसा मिलता है। और आजकल तो सारा का सारा काम किस चीज का है? रिवेन्यू का ही है मेरा दोस्त। पैसा है तो, है ना, मनी है तो हनी है। तो आप देखना पैसे के लिए एक बड़ी विचित्र चीज है भारत के अंदर। गांव में, हर गांव में आपको, हर विलेज में आपको स्कूल नहीं मिलेगा, लेकिन ठेका जरूर मिल जाएगा। ठेका समझते हैं आप लोग? जो थोड़ा सा कभी इस चीज का यूज उन्होंने किया होगा, सेवन किया होगा इन चीजों का, तो उनको पता होगा कि ठेका क्या होता है। <laughs> जहां पर बेकर बेसिकली दारू मिलती है, शराब मिलती है, लिक्वायर जिसको आप बोलते हैं ना, वो आपको वहां पर मिलता है। तो हर गांव गांव में आपको ठेका मिल जाएगा। हो सकता है स्कूल ना मिले, हॉस्पिटल ना मिले। क्यों? क्योंकि उससे पैसा बड़ा आता है, जनरेट रिवेन्यू बड़ी जनरेट होती है उससे। तो आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोर्ट में नहीं जा सकते इस चीज को लेकर के। क्यों? क्योंकि ये DPSP में लिखा हुआ है। DPSP जो है वो आपको राइट नहीं देता कि भाई मैंडेटरी रूप से करना ही करना है, होगा ही होगा ना। वो बस आपको डायरेक्शन देता है कि यार ये नहीं करना चाहिए, अच्छा नहीं है, ठीक है। तो इसलिए सरकार के ऊपर छोड़ दिया है, स्टेट के ऊपर छोड़ दिया कि भाई आप मानो, आप ना मानो, आप मानोगे तो अच्छा होगा, नहीं मानोगे तो अच्छा नहीं होगा। लेकिन अगर यही बात फंडामेंटल राइट की होती, अगर मौलिक अधिकार की होती, मान लेते हैं कि आर्टिकल 19 में आपका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है, अब गवर्नमेंट को मन में आया कि यार कि हमारी काम की बड़ी आलोचना हो रही है, लोग बड़ा क्रिटिसाइज कर रहे हैं, एक काम करते हैं, लोगों का right to freedom of speech and expression खत्म कर देते हैं, देंगे ही नहीं हम उनको, है ना, लिमिटेड कर देते हैं। अगर कोई इस, इस तरीके का काम अगर वो गवर्नमेंट करती है, ठीक, और वो नेशनल इमरजेंसी के अंडर में नहीं है, है ना, जो एक्सेप्शन है उसके अंडर में नहीं है, तो आप डायरेक्ट कोर्ट में जा सकते हो आर्टिकल 32 का यूज करते हुए, और कोर्ट में जाकर के रिट इशू करा सकते हो, है ना। और रिट इशू करके पार्ल जो जुडिशरी है वो और दोबारा से आपके राइट्स को रिज्यूम करा देगी। वो सरकार को बोलेगी कि भैया ये तो फंडामेंटल राइट है, आप वायलेशन कैसे कर रहे हो, आपको करना पड़ेगा ये काम, है ना, वो चीज करेगी। लेकिन DPSP के मामले में ऐसा नहीं है, इसीलिए इसको गैर न्यायिक कहा जाता है। गैर न्यायोचित, नॉन जस्टिसिएबल का मतलब यही है, सिंपल सी बात है, ठीक, इस चीज को समझना है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना कि यही तो वो सेम कि गवर्नमेंट, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, local, can not be compelled to implement them, तो वो इनको लागू करने के लिए बाध्य नहीं है, ठीक है, इस चीज को समझना है। ये केवल उनको ऊपर एक नैतिक आदेश है, एक तरीके से एक कर्तव्य है, एक ड्यूटी दे दी गई कि आपको फुलफिल करना है। तो गवर्नमेंट फॉलो करती है वैसे इसको, क्योंकि गवर्नमेंट फॉलो नहीं करेगी ना तो गवर्नमेंट को वोट चाहिए ना, गवर्नमेंट को दोबारा से शासन में आना है, दोबारा से वर्क करना है, दोबारा से पावर में आना है। तो पावर में तो तभी आएगा भाई इंडिया में जब आप बेटर वर्क करोगे, सिंपल सा काम है। जो गवर्नमेंट, जो भी स्टेट बेटर वर्क करेगा वो सत्ता में आएगा, वो पावर में दोबारा से आएगा। जो बेटर वर्क नहीं करेगा वो नहीं आएगा। अब बेटर वर्क करने के लिए कंडीशंस कहां हैं, अच्छी लाइफ के लिए कंडीशंस कहां हैं? DPSP में, नीति निर्देशक तत्वों में है, तो उसको फॉलो करना पड़ेगा, तो वो फॉलो करते हैं यहां पर, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना है। अब एक ये भी देखना है कि कॉन्स्टिट्यूशन को एग्जामिन करते टाइम वो सम, इसका रेफरेंस जो है जुडिशरी लेती है। जब भी आप देखोगे ना कि इंटरप्रिटेशन करना है, अगर जुडिशरी को कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में किसी चीज की व्याख्या करनी है, किसी चीज को इंटरप्रेट करना है, तो वो इसको एज ए रेफरेंस जरूर लेती है, ठीक, वो ले सकती है, ऐसा कोई चीज नहीं, ठीक है। चलिए अब इसको हम क्लासिफाई करते हैं, क्लासिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। अब मेरे जितने भी प्यारे मित्र, जितने भी प्यारे दोस्त यहां पर बने हुए हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं कि हम डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में सबका आंसर आना चाहिए, मैं देख रहा हूं जितने भी हमारे प्यारे प्यारे दोस्त हैं, जल्दी से आंसर दीजिए ताकि मैं समझ सकूं कि मेरे प्यारे दोस्त देखते भी हैं और रिस्पॉन्ड भी करते हैं हमें। कितने पार्ट में हम उसको डिवाइड करते हैं? क्या बात है, एक काजल का आंसर आया तीन, फिरदौस का थ्री, ऋतुराज मीना ने तीन लिखा है ना, राजरतन, फैज, भूपेंद्र, सोहेल, राहुल, सुशांत, सबने तीन तीन लिख करके भेजा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तीन पार्ट में हम इसको, तीन भागों में हम इसको विभाजित करते हैं, डिवाइड करते हैं। लेकिन ललित ने भी लिखा, ऋतुराज, सुमन, सलमान, सोनम, सबने, आकाश, युवराज, सबका आंसर अब आने लग गया। सभी, नम्रता ने भी आंसर दिया, लेखराज ने भी दिया, सलमान खान ने भी दिया, सना खान ने भी दिया, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। लेकिन एक चीज समझिएगा आप, आपको एक इंटरेस्टिंग सी चीज बताता हूं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, हमारे संविधान के अंदर नीति निर्देशक तत्वों का कोई क्लासिफिकेशन नहीं है।
कोई भी विभाजन नहीं है। वो तो डायरेक्ट आर्टिकल दे दिए, आर्टिकल 36 से आर्टिकल 51 तक नॉन स्टॉप सीधे चलते हैं सीक्वेंस में, वो कैटेगराइज नहीं करता है, वो बनाता ही नहीं है। फिर ये कैटेगरीज कहां से आ गई, तीन भागों में विभाजित करने वाली? तो ये कैटेगरीज जो हैं वो हमने बनाई, हम सबने बनाई। क्यों बनाई? इसका रीजन ताकि उनको हम अच्छे से समझ सके, अच्छे से अंडरस्टैंड कर सके। कैसे अंडरस्टैंड कर सके समझिए। जैसे कि देखिए फंडामेंटल राइट्स हैं, मौलिक अधिकार हैं, इनको कैटेगरी में डिवाइड करते हैं कि नहीं करते आप लोग? कॉन्स्टिट्यूशन ने कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, जैसे कि राइट टू इक्वालिटी है ना, freedom, exploitation, etcetera etcetera etcetera, आपको कैटेगराइजेशन देखने को मिलता है। जब ये कैटेगराइजेशन देखते हैं तो आपको वो चीजों को समझने में आसानी होती है कि नहीं? आपके लिए इजी हो जाते हैं ना समझना कि भैया हाँ इस आर्टिकल राइट टू इक्वालिटी है तो इसका मतलब समानता से होगा, फ्रीडम के अंदर है इसका मतलब हमारी इंडिविजुअल फ्रीडम्स को लेकर के कुछ चीजें होंगी। तो जब हम कैटेगराइज कर देते हैं तो हमारे लिए चीजों को समझना आसान हो जाता है, खास करके आम नागरिकों के लिए, एक नॉर्मल पर्सन के लिए। तो फंडामेंटल राइट्स का क्लासिफिकेशन तो हम देखते हैं उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन DPSP का नहीं देखते। अब तो हमने देखा कि चलो यार कॉन्स्टिट्यूशन ने नहीं किया तो क्या हो गया, हम कर देते हैं, है ना। तो अपनी सुविधा के लिए, लोगों को समझाने के लिए इनको हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, तीन पार्ट में डिवाइड करते हुए चलते हैं, ठीक है। इस चीज को समझना है। The constitution does not contain any classification of directive principles, ये चीज समझिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, मैं आपको मेरे दोस्त बता देता हूं क्योंकि एमसीक्यू वाले एग्जाम में सवाल आ जाता है, एमसीक्यू वाले क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाएगा, consider the following statement regarding DPSP, है ना, नीति निदेशक तत्वों के संदर्भ में निम्नांकित कथनों पर विचार करें, और पहला कथन दे देंगे, there is a clear there is a clear classification of directive principles in Indian constitution. Bharat के संविधान में नीति निदेशक तत्वों का स्पष्ट तौर पर तीन भागों में विभाजन किया गया है। इस तरीके से लाइन देंगे, और क्योंकि हम पढ़ते आ रहे हैं, हमें पता है कि तीन टाइप के हैं, तीन टाइप में क्लासिफाइड करते हैं, तो मैक्सिमम लोग उस पर टिक लगा देते हैं राइट कि यस करेक्ट, लेकिन ध्यान रखना गलत है वो, ठीक है, कोई क्लियर क्लासिफिकेशन नहीं है। इसीलिए मैंने आपको बताया कि एमसीक्यू में ये यूज की जा सकती है ये लाइन, कोई भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन करते हो इस चीज को, ठीक है। तो हम बेसिकली इनको अपनी एक अंडरस्टैंडिंग के लिए इसको हम एक वर्गीकरण करते हैं। कौन कौन से हैं ये भी देख लीजिए। सबसे पहला सोशलिस्टिक, जिसको आप बोलते हैं समाजवादी, गांधीयन जिसको हम बोलते हैं गांधीवादी, तीसरा लिबरल इंटेलेक्चुअल, उदार बौद्धिक, उदार बौद्धिक। अब ये नाम ही ऐसे हैं, नाम को सुनते ही समझ जाओगे, अपने आप ही समझ में आ जाएंगे। एक एक करके देख लेते हैं। सारे मेरे प्यारे मित्र जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं, तीन कैटेगरी जो DPSP की हैं, कमेंट बॉक्स में सबका आंसर आना चाहिए, कौन कौन सी है।
चलिए जल्दी से बताइए। सोशलिस्ट समाजवादी, गांधीयन गांधीवादी, लिबरल इंटेलेक्चुअल, उदार बौद्धिक, ठीक है, ये आपके तीन क्लासिफिकेशन है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, सभी लोग नहीं दे रहे हैं, जल्दी से आंसर दीजिए सारे के सारे। चलो आगे चलते हैं। अब समाजवादी सिद्धांत को देख लेते हैं, सोशलिस्टिक प्रिंसिपल को देख लेते हैं कि ये क्या कहते हैं। नाम से ही स्पष्ट है, है ना, समाजवाद के पक्ष में। समाजवाद का पक्ष मतलब इसको समझिए, यानी कि समाज में जितने भी लोग हैं सबको बराबर फैसिलिटीज मिले, बराबर अपॉर्चुनिटीज मिले, कोई भी बहुत बड़ा और कोई भी बहुत छोटा ना हो जाए, किसी के पास बहुत ज्यादा पैसा और किसी के पास बिल्कुल पैसा ना हो, ऐसी सिचुएशन ना आ जाए। यानी कि सोसाइटी के अंदर सबको एक तरीके से इक्वल अपॉर्चुनिटी, इक्वल राइट मिले, इसके लिए सरकार काम करे। ऐसी जितनी भी चीजें हैं जो समाज के अंदर भेद पैदा करती हैं, विभेद पैदा करती हैं, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन लाती हैं, उनको दूर करने के लिए गवर्नमेंट को पॉलिसीज बनानी चाहिए। ये सिंपल सा लॉजिक इसका होता है समाजवादी सिद्धांत का, ठीक है। इसमें बेसिकली सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस, ठीक है, सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस प्रोवाइड करना है। सोशल इकोनॉमिक जस्टिस का मतलब समझिए, ठीक है, मान लीजिए कि एक व्यक्ति है जिसके पास बहुत ज्यादा पैसा है, है ना, और एक पर्सन है जिसके पास पैसा बहुत कम है, है ही नहीं। अब सोशल जस्टिस क्या कहता है कि पैसे दोनों के पास बराबर होंगे तो ज्यादा अच्छे से दोनों डेवलप कर पाएंगे, कंट्री भी डेवलप करेगी। तो इस छोटा जो पर्सन है जिसके पास पैसा नहीं है उसको ग्रो करने के लिए कुछ अपॉर्चुनिटी दे दो, और जिसके पास बहुत ज्यादा अर्निंग है, बहुत ज्यादा पैसा है, उसके पैसों में कटौती कर लो। तो टैक्स लगता है कि नहीं मेरे दोस्त? आपने टैक्स का नाम सुना है? टैक्स कैसे होता है? उसके स्लैब बनाए जाते हैं अलग अलग, five percent, ten percent, fifteen percent, twenty, twenty five, thirty बनता है ना भाई। तो अगर मान लेते हैं कि आप कम इनकम करते हैं तो आपके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता है, ढाई लाख तक तो टैक्स है ही नहीं, फिर कुछ सेविंग भी कर सकते हैं, है ना। थोड़ा ज्यादा करेंगे तो फिर पांच परसेंट लगेगा, फिर और ज्यादा करेंगे तो टेन परसेंट लगेगा। लेकिन तो गवर्नमेंट क्या कोशिश कर रही है कि जो एक नॉर्मल लेवल पर उनको टैक्स ना देना पड़े, ठीक है, ताकि वो अपना बेटरमेंट, अपना अपलिफ्टमेंट कर सके। लेकिन जिसके पास बहुत ज्यादा पैसा है तो वो इतना ज्यादा पैसा ना रख पाए अपने पास कि वो बहुत अथाह पैसा हो जाए उसके पास, तो उसको रोकने के लिए उनके ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगा देते हैं, थर्टी परसेंट टैक्स देखेंगे, ठीक है। जीएसटी लग जाता है, जीएसटी लग जाता है अलग अलग एटीन परसेंट वगैरह वगैरह, ठीक है, टू परसेंट फिर एजुकेशन सेस, अलग अलग तरीके के सेस लगा दिए जाते हैं। अल्टीमेटली मामला यह है कि जो ज्यादा पैसा कमाता है वो ज्यादा टैक्स देता है। अगर आप साल के दस करोड़ रुपए कमाते हैं तो पांच करोड़ रुपए मान करके चलिए कि आंख बंद करके गवर्नमेंट को ही देने पड़ेंगे आपको, मिनिमम मिनिमम, है।
है ना, चार से पांच करोड़ के बीच में टैक्स देना पड़ जाएगा। तो गवर्नमेंट वो चार से पांच टैक्स करोड़ रुपए इससे कमाए, उसको क्या करेगी, समझिए। गवर्नमेंट ने अमीर, देखें हम यहां पर लिखते हैं, एक रिच पर्सन लिखते हैं, ठीक है, एक पुअर पर्सन लिखते हैं। अब रिच पर्सन पर ज्यादा टैक्स लगा दिया, ठीक है, मोर टैक्स लगा दिया, पुअर के ऊपर नो टैक्स, ठीक है, कोई टैक्स नहीं है। अब अमीर पर्सन से जो टैक्स लिया, उस टैक्स का यूज किया किस चीज के लिए, इन पुअर पीपल के लिए पॉलिसीज बनाने के लिए, पॉलिसीज योजनाएं, जैसे कि रोजगार की योजना चला दी, मनरेगा, ठीक है, गांव में अपने आसपास रोजगार मिल जाए, पैसा मिल जाए, काम करने का अवसर मिल जाए, तो उसके लिए पैसा कहां से आएगा? मामला तो पैसे का ही है ना, पेड़ पे तो उगेंगे नहीं, और ऐसा भी नहीं कि खूब सारे नोट छाप सकते हैं, ठीक, वो गाना तो चलेगा नहीं कि बारिश कर दूं पैसे की, तो बारिश कैसे होगी, उसके लिए कहीं से लाना पड़ेगा ना। तो जो ज्यादा पैसा कमाते हैं उनसे पैसा ले लेती है सरकार, और वो लेकर के उसी पैसे से पुअर पर्सन्स के ऊपर लगा देती है, तो इनके बेटरमेंट होता है। तो इससे क्या कोशिश की जाती है कि समाज में एक सोशल जस्टिस और इकोनॉमिक जस्टिस, सामाजिक और आर्थिक न्याय लाया जाए। तो ऐसे किए जाने वाले काम को हम सोशल, जो सामाजिक सिद्धांत है, समाजवादी सिद्धांत है, उनके अंतर्गत रखते हैं। ये वेलफेयर स्टेट, कल्याणकारी राज्य के लिए होते हैं। इनमें क्या-क्या होता है इस चीज को समझते हैं, किस किस तरीके की चीजें, कौन कौन से आर्टिकल्स हैं, इनको थोड़ा सा एक अच्छे से समझते हुए देखते हैं। ठीक है मेरे दोस्त, सबसे पहला चीज, to promote the welfare of the people by securing a social order, ठीक है, परमिटेड बाय जस्टिस, कौन कौन सा, social, economic, political, and to minimise inequalities in income, status, facilities and opportunities. Article 38 simple सा है जो मैंने आपको अभी बताया। किसका मतलब यह है कि लोक कल्याण में वृद्धि करना, ठीक है, और उसके लिए क्या करना कि सभी की जो आय, सुविधा और अवसरों की असमानता है ना, इस असमानता को समाप्त करना। इसके लिए कैसे, मैंने आपको बताया फिर से वही चीज कि जिसके पास आय अधिक थी, अमीर जो था, ठीक है, अमीर से ज्यादा टैक्स लगा दिया, इसका टैक्स से जो पैसा आया उस पैसे को सरकार ने योजना में लगाया, अपनी योजनाएं बनाई, ठीक है, और उन योजनाओं से किसका, गरीब लोगों के लिए भला कर दिया, ठीक। तो आय की असमानता को खत्म करने की कोशिश की गई, अवसरों की असमानता को खत्म करने की कोशिश की गई। तो ऐसे सारे काम जो है सरकार को करने होते हैं, ठीक है, सिंपल सी चीज। एक तो ये हो गया। एक आर्टिकल 39, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज को समझना कि the right to adequate means of livelihood of all citizen, article 39 A के अंदर आएगा ये, ठीक है, उनतालीस ए, कि सभी नागरिकों को जीविका के पर्याप्त वो साधन उनको दे। तो आप देखना कि गवर्नमेंट बहुत सारी पॉलिसीज चलाती हैं, रोजगार की पॉलिसीज चलाती हैं। आप सबके लिए सरकारी नौकरी तो आती है, सरकारी गवर्नमेंट जॉब, आती है ना। अब ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ देखिए बहुत सारी चीजें होती हैं। किस तरीके से, एक तो गवर्नमेंट जॉब इसकी वैकेंसीज दे दी। अब गवर्नमेंट जॉब नहीं मान लेते हैं ज्यादा है तो सरकार प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज को प्रमोट करती है, उनको बुलाती है एफडीआई के थ्रू, भारत के अंदर एस्टेब्लिश होते हैं तो वो रोजगार उत्पन्न करते हैं। प्राइवेट सेक्टर में खूब रोजगार मिलता है ना, तो गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ प्राइवेट जॉब भी मिल गई। अब ऐसे में मान लेते हैं कि जो पढ़े लिखे थे और जो कैपेबल थे उन्होंने तो गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट सेक्टर की जॉब ले ली, लेकिन ऐसे पर्सन जो किसी कारणवश ऐसी क्वालिफिकेशन नहीं हासिल कर पाए जो गवर्नमेंट जॉब के लिए जरूरी है, या ऐसी कोई टेक्निकल क्वालिफिकेशन नहीं ले पाए जो प्राइवेट जॉब के लिए जरूरी है, तो क्या वो बेरोजगार छोड़ दिया जाए उनको? क्या उनको छोड़ दिया जाए कि जाओ तुम मरो? नहीं, सरकार ऐसा नहीं कर सकती। सरकार उनके लिए भी जॉब निकालती है और उसके लिए क्या करती है, अलग अलग पॉलिसीज, जिसको हम बोलते हैं रोजगार नीतियां, ठीक है, जॉब पॉलिसीज बनाती हैं। जॉब पॉलिसीज कैसे, जैसे कि आपने नाम सुना होगा मनरेगा। मनरेगा, मनरेगा जानते हैं कि एक विलेज के अंदर अपने जिसमें आप रहते हैं उसके फाइव किलोमीटर के रेडियस में, पांच किलोमीटर के दायरे के अंदर कोई भी पर्सन जिसको वर्क करना है वो काम कर सकता है, ठीक है, उसको काम प्रोवाइड किया जाएगा। उस वर्क के लिए मिनिमम वेजेस, न्यूनतम मजदूरी भी निर्धारित कर रखी है कि इतना पैसा तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, इतना काम करोगे। तो बेसिकली उनको जीविका का साधन मिल गया। लोगों को पता है कि यार चलो कम से कम मजदूरी करूंगा तो दिन के ढाई सौ तीन सौ रुपए तो कमा करके लाऊंगा, एक जीविका का साधन, खाना पीना तो चल जाएगा, है ना। तो ये सुनिश्चित करना, ये सिक्योर करना, ये एंश्योर करना गवर्नमेंट का वर्क है। और ये कहां है? ये DPSP है मेरा दोस्त, ये DPSP है, नीति निदेशक तत्व, इसमें लिखा गया है, इसको फॉलो करती है गवर्नमेंट, ठीक है। अब ज्यादा रोजगार होगा तो लोग खुश होंगे, अरे वाह क्या सरकार है, नौकरी दे दी, अगली बार तो वोट इसी को देंगे, है ना। अपने आसपास के सारे लोगों को भी, दोस्तों को, रिश्तेदारों को, सबको पकड़ करके कहेंगे अरे ये गवर्नमेंट बढ़िया यार, इसने नौकरी दी मेरे को, देख तेरे को भी नौकरी मिल गई, कितने लोगों को नौकरी मिल गई, चलो हम इसी को वोट देंगे, अगली बार फिर से पावर में लेकर के आते हैं। और जिस भी फैमिली में कोई जॉब करता है तो अल्टीमेटली उस जॉब वाले की ही बात पूरी फैमिली मानती है, वो पूरी की पूरी फैमिली जैसे वो कहेगा वैसे वोट डाल देते हैं, है ना। तो गवर्नमेंट को भी तो चांस मिलेगा दोबारा से सत्ता में आने का। ऐसा कुछ नहीं है कि गवर्नमेंट बहुत ज्यादा भला चाहती है आपको, अल्टीमेटली ऐसा करने से गवर्नमेंट को भी फायदा है कि वो भी दोबारा से पावर में आएगी। अब लेकिन जो सरकार जो भी नहीं देगी, आपकी बेरोजगारी हो जाएगी, तो लोग नाराज भी तो हो जाएंगे, लोग गुस्सा भी तो करेंगे, लोग उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट भी तो करेंगे, यार यार गवर्नमेंट तो खराब है, जॉब नहीं देती, रोजगार नहीं देती। तो ऐसे में वो कहेंगे हम अगली बार वोट नहीं देंगे, तो अगली बार उस गवर्नमेंट को वोट नहीं मिलेगा। तो जब वोट नहीं मिलेगा तो वो पावर में नहीं आएगी। तो अल्टीमेटली कोई भी गवर्नमेंट हो, कोई भी स्टेट की एजेंसीज हो, उनको इनका पालन करना ही पड़ता है, फॉलो करना ही पड़ता है। फॉलो नहीं करेंगे तो उनका बेनिफिट भी नहीं है, लोगों का बेनिफिट तो है ही। ठीक है, चलिए अगली चीज पर चलते हैं मेरे दोस्त। सामूहिक हित के लिए समुदाय के भौतिक संसाधनों का संवितरण, the adequate, the equitable distribution of material resources of the community for the common good, इसको हम आर्टिकल 39 बी में लेते हैं। आर्टिकल 39 बी, आर्टिकल 39 बी और सी को एक साथ पढ़ेंगे। ठीक है, धन और उत्पादन के साधनों का संकेंद्रण रोकना, prevention of concentration of wealth and means of production, article 39 C, ये सी है। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला और ये वाला, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है इसको समझिएगा मेरे दोस्त बड़े ही ध्यान से। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में ये चीज क्लियर लिखा हुआ है, ठीक है, आर्टिकल 39 बी और सी में, कि जितने भी हमारे पास रिसोर्सेज हैं, अनलिमिटेड रिसोर्स तो है नहीं ना मेरे दोस्त, ऐसा तो है ही नहीं कि खूब जमीन है, खूब जायदाद है, भर भर के जमीन जायदाद है, है ना। डायलॉग आता है कि अरे पैसा बहुत है यार, जो मर्जी करना है करो, जाओ, बहुत है पैसा। ऐसा तो है नहीं, कुछ लोगों के पास हो सकता हो, किसी के पास ना हो। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करें, लिमिटेड रिसोर्सेज में क्या करें? लोग तो सारे नागरिक तो हैं, सबको बराबर अधिकार है, बराबर राइट है, डेवलप सबको करना है, डेवलपमेंट विकास सबको करना है। तो ऐसे में गवर्नमेंट को ये बोलते हैं कि जो भी रिसोर्सेज हैं, ठीक है, मटेरियलिस्टिक रिसोर्सेज हैं, भौतिक संसाधन हैं, इनका समवितरण, इनका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। इसको एक एग्जाम्पल से समझाता हूं, ये कैसे एग्जाम्पल से समझिए। आपने चकबंदी का नाम सुना होगा, चकबंदी, ठीक है, चकबंदी जानते हैं आप? जब हम आजाद हुए तो आजादी के टाइम आपने देखा कि जमींदार लोग होते थे, है ना, और जमींदार लोगों के पास खूब प्रॉपर्टी होती थी, भर भर के प्रॉपर्टी, किले पे किले, हरियाणा में किले बोलते हैं, जहां से मैं हूं तो हम बोलते हैं किले। और यहां पर किसी व्यक्ति की अगर स्टेटस जानना हो तो इससे ये देख करके जाना जाता है कि उसके पास किले कितने हैं। अब ये कितना किला ही तो घणो चोड़ मारो है, कितना किला ही तर्कना है, तो बेसिकली इस तरीके से तो उनके पास खूब जमीन होती थी। और दूसरी तरफ इंडिया की मैक्सिमम पॉपुलेशन, 90% पॉपुलेशन ऐसी जिनके पास जमीन ही नहीं।
है ना, एक्सप्लॉइटेड थी, उनका शोषण करते आए थे वो जमींदार और ऊंचे अमीर टाइप के लोग। तो ऐसे में गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने रूल बनाया। गवर्नमेंट ने रूल बनाया कि भैया कि एक पर्टिकुलर जमीन, इतनी ही जमीन आप रख सकते हो, इससे एक्स्ट्रा अगर आपके पास है तो आप चुपचाप गवर्नमेंट को दे दो, गवर्नमेंट आपसे ले लेगी। ठीक है, केशवानंद भारती केस आपने देखा 1973 का, 1973 का जो केशवानंद भारती केस जो आया, आया वो इसी चीज के लिए तो था। वहां पर कि जो मठ था उसके पास बहुत ज्यादा जमीन थी, सरकार रूल बना रही थी कि भैया जिसके पास एक्स्ट्रा जमीन है वो एक्स्ट्रा जमीन सरकार ले लेगी, एक्स्ट्रा रिसोर्सेज के साधन है वो गवर्नमेंट ले लेगी। क्यों ले लेगी? गवर्नमेंट अपने फायदे के लिए थोड़ी लेगी, सरकार अपनी प्रॉपर्टी थोड़ी जमा करेगी। सरकार क्या करेगी, वो एक्स्ट्रा जमीन लेकर के दूसरे लोगों में बांट देगी, है ना, जो कैपेबल नहीं है, जिनके साथ एक्सप्लॉइटेशन हुआ है। और आज के टाइम में भी ये पॉलिसीज बनती हैं। आपने देखा होगा कि अपने एरिया में जहां पर भी आप लोग रहते हैं वहां पर आप देखना कि आप इकोनॉमिक वीकर जो लोग हैं, बीपीएल कार्ड धारक हैं जो, उनके लिए गवर्नमेंट प्लॉट अलॉट करती है। प्लॉट आपने याद है, प्लॉट जानते हैं? सारा मामला तो प्लॉट का ही है मामला, है ना। प्लॉट पे प्लॉट, एक प्लॉट बेचो करोड़ों में कमाओ। इन्वेस्ट करते होंगे आप लोग बहुत सारे, खूब सारे प्लॉट होंगे, खुशी होती होगी, अरे प्लॉट है क्या बात है, जिंदगी कट जाएगी मजे से, एक प्लॉट बेच देंगे जिंदगी और काम चलेगा। ऐसे लोग बहुत सारे सोचते हैं, आप लोगों को नहीं सोचना है, आप लोग अच्छे लोग, आपको जमा करना, आपको बनाना है अपने, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या करती है कि जो इकोनॉमिकली वीकर हैं उन सबको प्लॉट अलॉट करती है, फ्री में अलॉट करती है, कोई पैसा नहीं लेती। मैंने गांव में कई सारे लोगों को एक इन जनरल डिस्कस करते हुए देखा, आप लोगों ने भी कई बार देखा होगा, है ना। कई गांव के जो एकदम हट्टे कट्टे कद्दावर टाइप के, बाहुबली टाइप के इंसान होते हैं ना, खूब जमीन होती है, सेठ टाइप के लोग होते हैं, उनको बड़ा वो लगता है यार या सरकार तो बड़ी गई बीती है, है ना, मान्य जमीन ना दी, मारी तो जमीन खोस ली और उनने जमीन दे रही है। वो काल हमारा घर में काम करा करता तो और हमारा नौकरा ने जमीन दे दी, म्हारी ले गए। या तो म्हारी मुच्छा की बात आ गई, या तो गवर्नमेंट तो बिल्कुल ही म्हारे खून चूसन पर उतर गई, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरीके की चीजें बात आपने देखी होंगी, है ना। ये थोड़ा हरियाणवी लैंग्वेज में हाँ, उस तरफ की चीजें मैंने आपको बताई कैसे होता है कि जिसके पास पहले ज्यादा प्रॉपर्टी थी तो गवर्नमेंट ने उससे लेकर के उसी के आसपास गांव में रहने वाले दूसरे लोगों को बांट दी। तो उनको लगता है ना कि तो सरकार फ्री में दे रही है इनको। आपने कई बार सुना होगा, कई बार लोग सोचते हैं, उनकी थिंकिंग ये है कि यार ये तो सरकार ने फ्री में दे दी, फ्री में बांट रही है इनको, ऐसे ही कुछ कर भी नहीं रहे फिर भी फ्री में बांट रही है। लेकिन ध्यान से समझना दोस्त, वो फ्री में नहीं बांट रही है। वो गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट एक बराबरी, वो आपका अधिकार है, आपका राइट है समाज में वेलफेयर लाने के लिए, सबको इक्वल जीविका के साधन प्रदान करने के लिए, है ना, बेसिक जरूरतों को पूरे करने के लिए। अब जिनके पास नहीं है तो उनको देने का राइट, कर्तव्य किसके पास है? सरकार के पास है, है ना। तो सरकार वही करती है, ये इस DPSP को फॉलो करती है।
एक एग्जाम्पल से समझिए, फैमिली के अंदर की बात करता हूं। एक फैमिली है, बड़े ध्यान से समझना। मान लेते हैं कि आप लोग बड़े हुए, ठीक है, आप बड़े हो गए, आपने जिसको चाहा वो आपको मिल गया और मिल करके विवाह वगैरह हो गया और प्यार का फल निकल करके आए, दो बच्चे निकल कर, दो बच्चे आपके हो गए, ठीक है। आपके जो प्यार का परिणाम दो बच्चे हुए। अब उन दो बच्चों में एक बच्चा जो है वो फिजिकली फिट नहीं है, फिजिकली स्ट्रोंग नहीं है, हो सकता है कि कुछ उसको प्रॉब्लम रही हो, और दूसरा पर्स बच्चा है वो बड़ा फिजिकली स्ट्रोंग है। तो आप जब वो बढ़ने लगते हैं, ग्रो करते हैं, तो क्या आप उन दोनों को बराबर से सारी चीजें करते हैं, हर चीज में इक्वल देते हैं? नहीं करते ना। जो ज्यादा स्ट्रोंग है, ठीक है, और जो कमजोर है, तो आप कमजोर को लिए प्रोटेक्टिव होते हैं कि नहीं, उसका ज्यादा एक्स्ट्रा टेक केयर करते हैं कि नहीं, उसको बड़े होने तक भी उसको खाना खिलाना, उसको संभालना, स्कूल कॉलेज लेकर के जाना, है ना, उसका एक्स्ट्रा केयर रखना करते हैं कि नहीं? करोगे कि नहीं करोगे? करोगे ना भाई, क्योंकि आपके लिए तो दो बच्चे हैं, तो आपके दोनों बच्चे तो बराबर हैं, क्योंकि दोनों बच्चे आपके पर प्यार के हैं, है ना, आपके प्यार की निशानी है, तो आप अपने प्यार की निशानी के साथ इस तरीके से भेदभाव नहीं करोगे। तो सरकार के लिए भी, गवर्नमेंट के लिए भी, जितनी भी जनता है, जितने भी लोग हैं, वो उसका खुद के लोग इक्वल हैं, बराबर हैं, कोई बड़ा छोटा नहीं है। तो ऐसे में कोई जो बहुत मजबूत है और बहुत कमजोर है, तो सरकार भी तो कमजोर को बराबर के लाने के लिए कोशिश करेगी ना। सेम वही चीज आर्टिकल 39 बी बोलता है सरकार को करने के लिए, ठीक है, क्लियर। सरकार को यही चीज कहता है। अब धन का और उत्पादन के साधनों का संकेंद्रण, wealth and means of production, इसको रोकना, तो ये भी तो है, इसको लेकर के कई बार इशू हुए थे भारत के अंदर, ठीक है। इसके लिए क्या करती है गवर्नमेंट? टैक्स, टैक्स के स्लैब बना देती है, ठीक है। कैसे कि अमीरों को ज्यादा टैक्स देना पड़े, गरीबों को कम देना पड़े। जब अमीरों से ज्यादा टैक्स लगेगा तो उनके पास ज्यादा पैसा इकट्ठा नहीं होगा, गरीबों को ऊपर टैक्स नहीं लगेगा तो उनका बेटरमेंट आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा। तो इस तरीके की चीजें होती हैं। ये दोनों आर्टिकल ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हैं मेरे दोस्त, क्योंकि इन दोनों आर्टिकल्स को लेकर के भारत में कई बार विवाद उठे थे, डिस्प्यूट उठा था, क्योंकि गवर्नमेंट इनके लिए पॉलिसीज बनाती इन आर्टिकल्स को ध्यान में रखते हुए, और ऐसा करती तो राइट टू इक्वेलिटी आपका आर्टिकल 14, आपका आर्टिकल 19, ठीक है, और आपका आर्टिकल 31, उस टाइम राइट टू प्रॉपर्टी होता था आर्टिकल 31, ठीक है, जिसको बाद में हटा दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन से, उसका वॉयलेशन हो जाता था। तो बार बार कोर्ट में मामला आता, डिस्प्यूट होता, केशवानंद भारती केस इसी चीज को लेकर के था। तो अल्टीमेटली ये डिसाइड किया गया कि अगर आर्टिकल 39 बी और आर्टिकल 39 सी इन दोनों के अंदर जो प्रोविजन दिए गए हैं, इनके लिए अगर गवर्नमेंट कोई पॉलिसी बनाती है, कोई कानून बनाती है, तो उसको आप फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट होने के नाम पर अवैध घोषित नहीं कर सकते। अगर ये आपके आर्टिकल 19 और आर्टिकल 14 का वायलेशन करते हैं, अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 19 का उल्लंघन करते हैं, उसके बावजूद भी इनको असंवैधानिक घोषित नहीं किया जाएगा। क्योंकि अगर ऐसा होता तो ये जो टैक्स का स्लैब है ये सबके लिए इक्वल होता। दस रुपए कमाने वाला भी उतना ही टैक्स देता, हजार रुपए कमाने वाला भी उतना ही देता, सबके ऊपर एक इक्वल चीजें रहती। और अगर वैसी इक्वल चीजें रहती तो क्या देश में सब लोग बराबर हो पाते? नहीं हो पाते ना भाई। ये बात है, इन चीजों को ध्यान में रखते हुए आपको चलना है। चलिए, तो ये दो मोस्ट इंपोर्टेंट आर्टिकल इसके थे। अब कुछ और भी आर्टिकल हैं। Equal pay for equal work for men and women, पुरुषों और स्त्रियों के समान कार्य के लिए समान वेतन। और इस चीज को भी समझना मेरे दोस्त प्यारे। चलो आगे आने से पहले जरा हाउस द जोश, जोश बताइए कैसे है? हाउस द जोश, हाउस द जोश, जिंदा है कि नहीं? अरे जिंदा रहो, जोश जज्बा होना चाहिए, आग अंदर से आनी चाहिए, यस है ना, हमें कुछ करना है, करके दिखाना है। और आपको इतना बेसिक से हम पढ़ा रहे हैं, लाइक शेयर करते आना है, ठोकते हुए आना है एक हाई जोश के साथ, ठीक है। चलिए देखिए, equal pay for equal work की बात समझते हैं, ये क्यों हुआ, इसको बड़े ध्यान से समझना। और इसके लिए हम हिस्ट्री में जाएंगे, ठीक है, हम इतिहास में जाएंगे, ठीक, हिस्ट्री में हम जाएंगे। अब इसको समझिएगा, 39 डी के अंदर ये प्रोविजन आपको देखने को मिलेगा। जब हम आजाद हुए, इंडिपेंडेंस होने से पहले की अगर हम बात करते हैं, दो सिनेरियो की बात करते हैं, है ना, मेन एंड वीमेन की जब हम बात करते हैं तो एक बिफोर इंडिपेंडेंस, ठीक है, बिफोर इंडिपेंडेंस, ठीक है, और एक आफ्टर इंडिपेंडेंस की बात करते हैं। अब जब बिफोर आजादी से पहले की बात करते हैं तो विमेन्स के पास तो एजुकेशन का ही राइट नहीं था, उनको तो पढ़ने ही नहीं दिया जाता था, तो काम की बात तो छोड़ ही दो कि भैया वो काम करने के लिए उनको अनुमति दी जाती होगी। उस टाइम से ही पैट्रियार्की भारत में चलती आई है, पितृसत्ता भारत में बहुत चलती आई है, है ना, पुरुषों का एकदम अस्तित्व रहा है, दबदबा रहा है भारत के अंदर। तो वही यहां पर भी होता था, महिलाओं को काम करने नहीं दिया जाता था, ठीक है, घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था, तो वर्क करने की अपॉर्चुनिटी नहीं थी, ठीक है, तो वर्क करने की ही अपॉर्चुनिटी उनके पास नहीं थी, ये चीज ध्यान रखना, रोक दिया गया, उनको कहा जाता था कि घर के अंदर ही काम करो बस। लेकिन जब हम आजाद हुए, इंडिपेंडेंट हमें मिला तब हम उस टाइम रियलाइज किया कि विमेन्स ने बड़ा रोल प्ले किया हमारी आजादी में भी, और विमेन्स इक्वल हैं, पुरुषों के बराबर हैं, किसी मामले में कमजोर नहीं है। तो राइट टू इक्वालिटी से उनको राइट टू इक्वालिटी तो दे दी कि भाई चलो समानता का अधिकार है, ठीक है। लेकिन मुद्दा यह आ जाता था कि आज के टाइम में भी आप देखोगे कि महिला जो काम करती है और पुरुष जो काम करता है उसके अंदर डिफरेंशिएट पहले भी होता था, आज भी होता है। एक ही काम, सेम वर्क अगर विमेन कर रही है तो उसको पैसा कम मिलता था, और वही काम मैन करता तो उसको पैसा ज्यादा मिलता था। आजादी के टाइम मजदूरी होती थी, उस टाइम जब मजदूरी करते थे ना, daily labour wages, daily wages पर जो वर्क करते थे, तो एक मान लेते हैं कि एक जगह पर गड्ढा खोदना है आपको, पिट खोदना है, पिट की डिगिंग करनी है, एक विमेन ने पिट को डिग किया और एक मैन ने पिट को डिग किया। अब उस पिट को डिग करने के लिए, उस गड्ढे को खोदने के लिए महिला को एक रुपया मिलेगा तो पुरुष को तीन रुपए मिल जाएंगे, है ना। वर्क दोनों ने सेम किया, टाइम दोनों ने सेम लिया, नेचर एक जैसे है, लेकिन महिला को कम पुरुष को ज्यादा। तो इस चीज को भी दूर करना था, ठीक है। तो इक्वल राइट तो दे दिए, लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स को यह भी था कि भाई इक्वल राइट से काम नहीं चलेगा, equal pay for equal work, ये चीजें भी होनी चाहिए। बाद में इसको चीजों को एड ऑन करते हुए चले गए। अब आज के टाइम में आप देखोगे तो अगर गवर्नमेंट सेक्टर है, गवर्नमेंट जॉब्स हैं, उसमें आप कोई भी काम करो, आप चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, आपको इक्वल बराबर वो मिलेगा, ठीक है। आप किसी भी पोस्ट पर हो, महिलाओं को भी उतनी सैलरी मिलेगी, पुरुषों को भी उतनी सैलरी मिलेगी, ठीक है। एक बराबर काम के लिए बराबर। गवर्नमेंट की जो भी नहीं, गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं, जो नीतियां हैं, जैसे मनरेगा टाइप की या पॉलिसीज, उन सब में भी आप देखोगे कि equal pay for equal work, महिला और पुरुष को बराबर काम के लिए बराबर पैसा दिया जाता है, ठीक। सरकार की नीतियां, मनरेगा कहां से इंस्पायर्ड है, equal pay for equal work का उसका प्रोविजन कहां से इंस्पायर्ड है, thirty nine D article, directive principles, नीति निर्देशक तत्व, ठीक है, ये चीज है। तो वो तो नहीं करेगा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में आज भी थोड़ा सा भेदभाव देखने को मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर में फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं, कोई प्राइवेट कंपनी है, तो प्राइवेट कंपनीज में मैक्सिमम इतना सेम पोस्ट के लिए आप देखो ना तो मेल को ज्यादा प्रीफरेंस दी जाती है, वहां पर उनको ज्यादा पैसा दिया जाता है, फीमेल को उसी वर्क को करने के लिए कम पैसा आज भी दिया जाता है। लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसा भेदभाव नहीं है, जहां पर भी ऐसा डिस्क्रिमिनेशन था उसको धीरे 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 गवर्नमेंट ने खत्म करते हुए चले गए हैं। यानी इवन प्राइवेट सेक्टर के लिए भी उन्होंने कहा है कि आप इक्वल वर्क पे, वर्क के लिए इक्वल पे जो है आपको देना होगा। इस तरीके की चीजें यहां पर होती हैं। ये रहा इसमें, ठीक है। चलिए अगला, Preservation of the health and strength of workers and children against forcible abuse, है ना, बलात् श्रम से संरक्षण। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक्ट बना दिया बंधुआ मजदूरी को खत्म करने के लिए, बनाया ना, जो फोर्स्ड लेबर था उसको कंप्लीटली खत्म कर दिया कि आप किसी को जबरदस्ती कैद करके नहीं कर सकते, चाहे इसका कोई भी किसी भी तरीके का फॉर्म हो बलात् श्रम का, ठीक है, जो फोर्सेबल अब्यूज है उसका कोई भी फॉर्म हो, कोई भी तरीका हो, वो आप नहीं कर सकते। किस तरीके का है इसको समझना, इस देख को ध्यान से समझना। फोर्सेबल की जब हम बात करते हैं ना मेरे दोस्त, पहले कैसे होता था? पहले तो ये होता था कि भाई किसी को पकड़ लिया, गुलाम बनाया, उसको खरीद लिया, है ना, और गुलाम की तरह ट्रीट किया, दास की तरह ट्रीट किया, ठीक, वो एक था। आजादी के बाद इस तरीके की चीजें खत्म हो गई, उनको कंप्लीटली हमने रोक दिया। लेकिन फोर्सेबल जो वर्क था, अब्यूज था, वो जारी रहा। कैसे जारी रहा कि मान लीजिए किसी को पैसे की जरूरत है, मनी चाहिए अर्जेंट, पास काम नहीं है, तो जबरदस्त उसको क्या करेंगे, उसको क्या करेंगे, उनको कहेंगे कि ठीक है भाई एक काम करो, चौदह घंटे काम करो, पैसा मिलेगा पांच घंटे का, है ना, ज्यादा काम करा करके कम पैसा देना, फोर्सिबल अब्यूज उसके अंतर्गत आता है। किसी ने आपसे कर्जा ले लिया, है ना, किसी ने किसी से लोन ले लिया, पैसा ले लिया, जब पैसा ले लिया तो जिसने लोन दिया, जिसने उसको पैसा दिया, वो उसको बार बार अब्यूज करेगा कि ओए चल मेरे घर के आकर के बर्तन साफ कर, चल मेरे घर खेत में जाकर के काम कर, क्यों? क्योंकि तूने मेरे से कर्जा ले रखा है, अब मैं जैसे कहूंगा वैसे करेगा। सामने वाला पर्सन अगर इग्नोर करे, मना करे, तो कहेगा मेरा पैसा वापस दे, है ना। तो वो भी एक फोर्सेबल अब्यूज का ही फॉर्म है, यानी कि any type of forcible abuse उसको रोकना। तो गवर्नमेंट ने इसके लिए कानून बना दिया है कि आप इस तरीके के फोर्सेबल अब्यूज नहीं कर सकते, ठीक है। उनकी हेल्थ को ध्यान रखना, प्रायोरिटी देना जरूरी है। बालकों को स्वास्थ्य विकास के अवसर, opportunities for healthy development of children, ये भी है। अब हेल्दी डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन के बारे में आप देखोगे तो मैं आपको एक कनेक्ट करके बताता हूं। 1975 में हमने कुछ चीजें शुरू की, पॉलिसी शुरू की, और आपने एक नाम सुना होगा ICDS, integrated child development scheme, ठीक है। और उसके थ्रू हमने आंगनवाड़ी सेंटर खोले, आंगनवाड़ी, ठीक है, आंगनवाड़ी सुना होगा ना आंगनवाड़ी तो आपने, जो लोग खास करके रूरल बैकग्राउंड से रहे होंगे, गांव से रहे होंगे, उन्होंने सुना होगा। जैसे हम तो बचपन में जब छोटे थे, मतलब बचपन में तो सब छोटे रहते, कैसी बात कर रहे हैं कि बचपन में छोटे ही रहते, मतलब जब बचपन में थे तो गांव में आंगनवाड़ी होती है, है ना, और हम गांव की आंगनवाड़ी में बड़ा खुश होकर के जाते थे, बड़ा हमें खुशी मिलती थी। क्यों? क्योंकि वहां पर जाने के बाद हमें वहां पर खेलने को मिलता था, वहां पर खेलने के कई सारे खिलौने होते थे, साथ ही वहां पर हमें खाने के लिए बहुत सारी चीजें मिलती थी। ठीक है, हमें गुड़ भी मिल जाता था, हमें चने मिल जाते थे। हरियाणा में बाकली बोला जाता है उसको, बाकली, जो चने होते हैं ना, चनों को उबाल करके नमक के साथ, नमक के पानी में उबाल करके, तो नमकीन उबले हुए चने हो जाते थे, खाने में बड़े टेस्टी लगते थे। तो हम आंगनवाड़ी सेंटर में जाते थे, खूब घुसे रहते थे बार बार कि चलो वहां चलते हैं, वहां पर खाने को मिलेगा। तो बेसिकली बच्चों की हेल्थ के लिए, प्रेग्नेंट लेडीज की हेल्थ के लिए, उनको अच्छा जीवन देने के लिए मातृ मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर जो आप देखोगे ना, जो बच्चे जो पैदा होते ही डेथ हो जाती थी या बहुत ही कुपोषण, माल न्यूट्रिशन के शिकार होते थे, उनको रोकने के लिए इस तरीके की स्कीम्स चलाई गई। ICDS, integrated child development schemes, anganwadi centre खोले गए, है ना, फ्री में उनको हेल्दी फूड दिया गया, फ्री में वैक्सीनेशन, किस चीज के लिए? हेल्थ के लिए, हेल्दी डेवलपमेंट के लिए। सिक्स ईयर्स तक, छह साल तक के बच्चों के लिए तो अच्छा खाना, प्रोटीन वहां पर मिलता है। तो गवर्नमेंट बेसिकली इसी चीज को फॉलो कर रही है, ठीक है, आर्टिकल 39 के अंदर जो दिया है। तो ये समाजवादी सिद्धांत है जिसमें गवर्नमेंट सबके बेटरमेंट के लिए इस चीज को ले करते हैं। कौन कौन है जो आंगनवाड़ी सेंटर में कभी गए हैं? कौन कौन मेरे दोस्त है जो आंगनवाड़ी में गए हैं, जरा बताना। आंगनवाड़ी सेंटर तो अभी भी मिल है, वो तो अच्छी चीज है, वो तो हो रहेंगे, वो तो आगे तक रहेंगे, जिंदगी भर रहेंगे, सभी के लिए बेनिफिशियल है। लेकिन कोई ऐसे हैं जिन्होंने आंगनवाड़ी सेंटर में जाकर के इस तरीके से चीजें की हो, हमारी तरह खाया हो पिया हो। तो हम थोड़े से ग्रामीण बैकग्राउंड से, हम रूरल बैकग्राउंड से रहे हैं, तो हमने थोड़े उसी लेवल से ही उठ करके आए हैं, ग्रामीण क्षेत्र से ही रहे हैं, है ना। हमारी जिंदगी, हमारा बचपन ट्वेल्थ क्लास तक सारा ग्रामीण क्षेत्र में, रूरल मेरे गांव में ही बीता है अच्छे से। बाद में बेटर अपॉर्चुनिटीज के लिए, हायर एजुकेशन के लिए फिर शहर में आए, फिर अब भटक रहे हैं इधर उधर, कभी दिल्ली, कभी चंडीगढ़, कभी कुछ कभी कुछ, है ना। लेकिन जो जिंदगी गांव में है ना, वो कहीं नहीं है। तो काफी सारे लोग गए, अरे वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, अच्छा है ना। तो वहां पर जाकर के बहुत सारी चीजें हमें मिल जाती थी। अब अगले चीज पर चलते हैं, article 39 A, to promote equal justice and to provide free legal aid to the poor, है ना, समान न्याय एवं गरीबों को निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराना। इस चीज को समझना, इसको बाद में एड ऑन किया गया। 39 का 39 ए जो है वो बाद में एक अमेंडमेंट से इसको जोड़ा गया। कौन से अमेंडमेंट से जोड़ा गया, जल्दी से मेरे दोस्त कमेंट बॉक्स में बताएं। मैं आप सबके जरा एक बार कमेंट देख लूं, क्या क्या आपके कमेंट आ रहे हैं, कौन से, जल्दी से बताइए कौन से अमेंडमेंट से जोड़ा गया।
इक्वल पे के लिए कोर्ट में नहीं जा सकते ना, क्योंकि DPSP है, DPSP है, नीति निदेशक तत्व है, उसके अगेंस्ट कोर्ट में नहीं जा सकते हो। बिल्कुल सही। फोर्टी सेकंड, फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ उससे इसको जोड़ा गया। क्या रीजन था समझिए। हुआ क्या कि हमने हमारे देश में सबको राइट टू इक्वालिटी दे दिया, फंडामेंटल राइट्स भी दे दिए, सबको ये भी अधिकार दे दिया कि भाई ठीक है आपके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है तो आप कोर्ट में जाकर के उनको रिज्यूम करवा सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग से ही हमारे जुडिशियल सिस्टम की एक विडंबना ये रही है कि जो ज्यादा पैसे वाला है, जो खूब सारे पैसे कमाता है, अगर वो कोई गलत काम करता है तो उसके छूटने के, उसके फ्री होने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। वो अगर एक्सप्लॉइटेशन भी करता है किसी का तो भी उसके बचने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। लेकिन ऐसा पर्सन जिसका एक्सप्लॉइटेशन हुआ है और जो अमीर नहीं है, जिसके पास मनी नहीं है, पैसा नहीं है, उस बेचारे के पास ये प्रॉब्लम आ जाती है कि वो कैसे अपने साथ हुए अन्याय को वापस सही करे, उसके खिलाफ आवाज उठाए। कोर्ट में जाते तो बहुत वकील लोग होते हैं, लॉयर्स होते हैं, बड़ी अच्छी मोटी खासी फीस लेते थे, है ना। फ्री में आपके लिए कौन करता, नहीं करता, है ना। तो इन सब चीजों को देखते हुए गवर्नमेंट ने क्या किया, फोर्टी सेकेंड एक्ट अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ 1976 के अंदर, इस चीज को जोड़ दिया गया। और उसमें जोड़ा क्या गया कि अगर कोई भी पर्सन है जो गरीब है, बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन से है, तो अगर कोई भी उसको लीगल एडवाइस चाहिए तो वो उसको फ्री में मिलेगी, निशुल्क मिलेगी। प्राधिकरण उसके लिए बना दिया सरकार ने। सरकारी वकील आप देखोगे उनकी अपॉइंटमेंट बहुत ज्यादा तेज गति से बढ़ाने लग गए, ठीक है, ताकि उनको फ्री में उनको केस लड़ने वाला, उनके चांस को ऊपर उठाने वाला, उनके लिए फीस खत्म कर दी, माफ कर दी कि भाई फीस नहीं लगेगी, किसी भी तरीके का कोई पैसा आपको नहीं देना। तो ये सारी की सारी चीजें दो है तो DPSP, लेकिन गवर्नमेंट ने उसको रियलिटी में फॉलो किया ना। क्यों फॉलो किया? ताकि वो लोगों को बेटर लाइफ दे सके। बेटर लाइफ देगी तो लोगों से वोट मिलेंगे, सरकार दोबारा से बनी रहेगी। तो ये फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट से आया। इसी के साथ साथ ये सोशलिस्टिक है, समाजवादी सिद्धांतों को हम यहां पर कर रहे हैं मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। इसके साथ to secure the right to work, to education and to public assistance in cases of unemployment, old age, sickness and disablement, है ना, काम पाना, शिक्षा पाना, बुढ़ापा, बीमारी एक्सेट्रा एक्सेट्रा के अधिकार को संरक्षित करना, आर्टिकल 41। अब इस चीज को समझिएगा। अब सरकार, आपको लगता है ना मैक्सिमम को कि यार DPSP है, कुछ नहीं है, ऐसे ही चलता है। ना ना, ऐसा नहीं है। DPSP को गवर्नमेंट फॉलो करती हुई अगर उसको जरूरी लगता है तो वो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट भी कर देती है, संविधान के अंदर संशोधन भी हो जाता है मेरे दोस्त। और संविधान के अंदर संशोधन की अगर हम बात करें तो आप ये देखना कि एजुकेशन की बात जो है आर्टिकल 41 में भी है, ठीक है, और आर्टिकल 45 के अंदर भी है। दो जगह पर शिक्षा देने की बात की गई थी। अब गवर्नमेंट को लगा यार ये बात तो अच्छी है एजुकेशन देने की, है ना, तो DPSP में लेकिन इसको तो फंडामेंटल राइट बनाया जाना चाहिए। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट किया कॉन्स्टिट्यूशन में, 86th अमेंडमेंट हुआ। कब हुआ? 2002 के अंदर। और इसके बाद आपका जो एजुकेशन जो है उसको आर्टिकल 21 ए के अंदर फंडामेंटल राइट बना दिया गया, ठीक है, मौलिक अधिकार बना दिया गया। बनाया कि नहीं गया? बनाया गया ना। आया कहां से, पैदा कहां से हुआ? DPSP से ही तो पैदा हुआ। तो बेसिकली मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि DPSP कोई यूजलेस थिंग नहीं है, वो एक डायरेक्शन देते हैं, टाइम के साथ उनको यूज करते हुए गवर्नमेंट बहुत सारे स्टेप उठाती है। इवन कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट तक कर दिया, ठीक है, राइट टू एजुकेशन वो आपका, आप देखोगे शिक्षा का अधिकार आपका फंडामेंटल राइट बन गया। ऐसे ही बहुत सारी पॉलिसीज, नीतियां जब गवर्नमेंट चलाएगी, जैसे कि फॉर एग्जांपल की अगर हम बात करते हैं एजुकेशन के लिए, वर्क के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट के लिए, तो अनएम्प्लॉयमेंट ये यहां पर क्या कह रहे हैं, पब्लिक असिस्टेंस, ठीक है, यानी कि लोक सहायता पाने का अधिकार। जब तक आप बेरोजगार होते हैं तो सरकारें क्या करती हैं, बेरोजगारी भत्ता भी तो देती हैं आजकल, मिलता है कि नहीं मिलता? अनएम्प्लॉयड जो है, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस भी तो मिलती हैं, कई सारे राज्यों की सरकारें, कई सारी स्टेट की गवर्नमेंट्स देती हैं कि भैया हमारे स्टेट के अंदर कोई पर्सन है और अगर उसने ग्रेजुएशन कर रखी है, एलिजिबल है बंदा, बंदा या बंदी, मतलब लड़का लड़की कोई भी दोनों, तो और अगर उसको एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक गवर्नमेंट कोई जॉब नहीं मिल पाई तो गवर्नमेंट उसको बेरोजगारी भत्ता देगी, है ना, लोक सहायता, ताकि क्यों, ताकि वो जब तक उसको जॉब ना मिले, जब तक एम्प्लॉयमेंट ना मिले, तब तक अपना खर्चा तो निकाल ले, अपनी जिंदगी का कुछ तो छोटा मोटी चीजें तो निकाल ले, नहीं तो उसके लिए भी ताने मारते। और हमारे यंग लोगों के लिए तो जिंदगी बड़ी खराब है यार, और यंग लोगों के लिए तो मतलब समझो कि थोड़ा सा जवान हुए ही नहीं कि चारों तरफ से गिद्ध की नजरें आने लगेंगी, लड़का 22 साल का होगा, नौकरी नहीं लगा अभी तक, अभी तक बाप के पैसे पे पल रहा है, अभी तक मां के पैसे पे पल रहा है, नौकरी नहीं कर रहा, काम नहीं कर रहा, है ना। घर वाले भी बोलने लगे, बोलने लग जाएंगे, कब तक बिठा के खिलाते रहेंगे तेरे को, अरे तने शर्म ना आती है, जाकर चुल्लू भर पानी में डूब जा, इतना बड़ो लट सो है वो और अब तक नौकरी ना करे, माँ बाप कब तक खिलावेगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरीके की चीजें आपको झेलनी पड़ती है, हमें भी झेलनी पड़ती है ना, गवर्नमेंट भी समझती है, गवर्नमेंट भी ये कहती है कि भाई जब तक एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगी तो इस तरीके की पॉलिसीज आप देखोगे तो चला देती हैं कि भाई बेरोजगारी भत्ता दे दिया, ठीक है, बेरोजगारी भत्ते के साथ से फिर कुछ इनिशियली जब तक कोई परमानेंट जुगाड़ ना हो जाए नौकरी का तब तक इनिशियली कुछ छोटे मोटे काम निकालती रहती है कि देखो भैया ये कॉन्ट्रैक्ट पे ये वर्क आ गया, जब तक परमानेंट जॉब नहीं आए तब तक आप यहां पर करके गुजारा चला सकते हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरीके की चीजें यहां पर देखने को मिल जाती हैं, है ना। ओल्ड एज, सिकनेस, डिसेबलमेंट, इस चीज की जब हम बात करते हैं तो आप देखना कि सरकार वृद्धावस्था पेंशन, बुढ़ापा पेंशन देते हैं। आपने सुना होगा बुढ़ापा पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन देखिए, गांव में जो बुजुर्ग लोग हैं, जो सीनियर सिटीजन हैं और उनके पास कोई सैलरी नहीं आती, वो कोई जॉब नहीं करते हैं, तो ऐसे में आप उनको किनारे तो छोड़ नहीं सकते। और आजकल तो इंडिया की सोसाइटी थोड़ी सी इस तरीके से भी होती चली गई है कि जैसे ही माता पिता बुजुर्ग होते हैं तो फिर बोझ भी समझने लग जाते हैं बहुत सारे लोग, सभी नहीं लेकिन एक इस तरीके का ट्रेंड चल पड़ा है आजकल भारत के अंदर, पहले नहीं होता था, है ना, वो प्यार मोहब्बत होती थी, लेकिन आजकल बोझ समझने लग जाते हैं। तो ऐसे में मान लेते हैं कि दो बुजुर्ग लोग हैं, वो जॉब नहीं करते, उनके बच्चों ने उनको छोड़ दिया है या उनके बच्चे ही नहीं है, तो ऐसे में उनका खर्चा कैसे चलेगा? तो सरकार उस चीज का भी ध्यान देती है। बेरोज वो वृद्धावस्था पेंशन, बुढ़ापा पेंशन बोलते हैं, वो उनको दिलाती है। आप में से बहुत सारे मेरे प्यारे दोस्त जो हैं, आप लोग अपनी फैमिली के अंदर अपनी दादी दादा परदादा परदादी कभी जो है उनको आप लेकर के जाते होंगे कई बार पेंशन दिलवाने के लिए, है ना, तो इस तरीके की कोशिश करती है। ठीक, इसके साथ साथ आप देखोगे कि जो दिव्यांग पर्सन है, उन दिव्यांग पर्सन के लिए स्पेशल स्कॉलरशिप गवर्नमेंट देती है कि भाई कोई पर्सन जो फिजिकल डिसेबल फिजिकली डिसेबल है, दिव्यांग है, तो वो समाज में पीछे ना पिछड़ जाए, है ना, वो भी आगे बढ़े, तो उसके लिए गवर्नमेंट क्या करती है, स्पेशल स्कॉलरशिप स्कीम चला देगी, फ्री कोचिंग, ठीक है, वो दे देगी, ठीक है, अलग से जॉब के अंदर रिजर्वेशन दे देगी, मेरिट में कम उनको नंबर, एक मेरिट कम उनकी डिक्लेयर करेगी, है ना, इक्वल सोशल जस्टिस लाने के लिए, सामाजिक न्याय को लाने के लिए। तो ये सारी की सारी चीजें कहां है, आर्टिकल 41 में है। तो गवर्नमेंट जो आजकल पॉलिसीज बनाती है, जिनको देख करके हम खुश हो जाते हैं, हमें लगता है वाह सरकार कितना अच्छा काम कर रही है। भाई सरकार काम कर रही है, लेकिन कर कहां से रही है? यहां से कर रही है, DPSP से कर रही है, नीति निदेशक तत्व वो डायरेक्शन दे रहे हैं गवर्नमेंट को कि देखो इस रास्ते पर चलो, ऐसे करो, ये वर्क करना है, तो गवर्नमेंट वर्क करती है, ठीक है। अब अगर DPSP में मान लेते हैं कि कोई एक ऐसी कंट्री है उसका DPSP होता और उसके DPSP में लिखा रहता, और उसके DPSP में क्या लिखा रहता कि एक पर्टिकुलर कास्ट को या एक पर्टिकुलर रिलीजन को यहां से खत्म कर दो, केवल एक ही रिलीजन रहे, तो वहां की गवर्नमेंट फिर उस तरीके से वर्क करती, वो ऐसी पॉलिसीज बनाती, है ना। और लेकिन हम इंडिया है, डेमोक्रेटिक कंट्री है, हमने एक अच्छे वेल मैनर्ड तरीके के डायरेक्शंस दिए, तो उस वेल मैनर्ड तरीके के डायरेक्शंस फॉलो करती है, है ना, ये चीजें हैं। तो गवर्नमेंट यहां से वर्क करती है। चलिए आगे चलते हैं, एक और चीज देख लीजिए, It make provision for, अगर हम बात करते हैं कि जो ह्यूमन कंडीशंस है of work and maternity relief, इसको समझिए, है ना, मानवोचित कार्य की दशाएं और प्रसूति सहायता का उपबंध, आर्टिकल 42, इसको भी समझिए। आप देखिए प्रसूति सहायता के लिए क्या किया जाता है। आपने शायद दो हजार, टू थाउजेंड फोर, नाइनटीन की बात मैं कर रहा हूं, गवर्नमेंट ने शायद कुछ पॉलिसीज चलाई थी कुसुम और सुमन नाम से, कुसुम, कुसुम या सुमन, इस तरीके से नाम से कई सारी पॉलिसीज बनाती है गवर्नमेंट। उसके अंदर बेसिकली गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो भी विमेन जो प्रेग्नेंट है और वो अपने प्रेगनेंसी के बिल्कुल लास्ट वीक के अंदर है, तो उसको उसके घर से हॉस्पिटल तक ले जाने लाने के लिए फ्री एम्बुलेंस गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी, फ्री मेडिकल एड प्रोवाइड करेगी, फ्री मेडिकल उसको फैसिलिटीज वहां पर प्रोवाइड करेंगे। गवर्नमेंट जो है जितने भी आ, माताएं हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं, उनको time to time vaccination, time to time iron वगैरह की दवाइयां वो उनको प्रोवाइड कराएगी। तो ये सारी की सारी पॉलिसीज गवर्नमेंट चलाती है, है ना, गवर्नमेंट उसका क्रेडिट लेते हैं, तो वो बेसिकली यहीं से ही चलती हैं, यहीं से ही लिए जाती हैं। काम की मानवोचित दशाएं, ठीक, इस ह्यूमन कंडीशंस ऑफ वर्क, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपको वर्क तो दे दिया, लेकिन मान लेते हैं कि आपको वर्क काम कर रहे हैं, वहां पर लाइट ही नहीं है, अंधेरे में सारा काम कर रहे हैं, आपको कह रहे हैं कि अंधेरे में खुदाई करो, है ना, ये लो पेड़ काटो अंधेरे में, ये लो लैपटॉप कंप्यूटर पे खूब सारा टाइपिंग करो अंधेरे के अंदर, पानी नहीं है पीने का, टॉयलेट करने के लिए बाथरूम नहीं है, वॉशरूम नहीं है। ये एक बहुत बड़ी समस्या रही है भारत के अंदर, वर्क प्लेस के ऊपर टॉयलेट नहीं मिलता है, फिर बेचारे फिर होता क्या, इधर उधर का रास्ता ढूंढना पड़ता है। अब लड़के लोग तो फिर भी बेशरम की तरह थोड़ा सा जा करके पहले तो शर्माते, लेकिन फिर हैबिट पड़ जाती, चले जाएंगे दाएं बाएं इधर उधर घूमते घामते देखेंगे, है ना, घूमेंगे ऐसे टहलेंगे खाली जगह पर, सुनसान रोड पर ऐसे ऐसे देखेंगे सिटी हो जाते हुए, हम्म, और फिर देखेंगे कोई है कि नहीं, है कि नहीं, अच्छा कोई नहीं है, फिर चुपचाप से जा करके मामला कर कुर करके आ जाते हैं कि चलो आ शांति मिल गई, तसल्ली मिल गई पेट को। लेकिन वीमेन्स कहाँ जाए, ठीक है, अगर आपके लिए वहां पर वर्क कर रही है, थोड़ी जॉब कर रही है, तो उनको भी तो भाई अब ऑब्वियस सी बात है ये सारी चीजें तो नेचर कॉल है, वो तो सबको आना है, तो उनके लिए कम से कम एक टॉयलेट तो हो कि वो एक फ्रीली अपने आप को सेफ महसूस करते हुए ये सारी चीजें कर पाए, ठीक है। तो वो इसके अंडर में आती है, ह्यूमन कंडीशंस के अंडर में आती है। तो ये पालन करना, ठीक है, ये इस चीज को फॉलो करना ये जरूरी है। तो गवर्नमेंट आजकल जिस तरीके की रूल रेगुलेशन बनाती है उसमें आप देखना कि किसी भी जगह पर वर्क करने के लिए आपको फिक्स कर देते हैं कि भैया एट आवर का टाइम फिक्स है, इतना करना है, और एट आवर के टाइम के अंदर आप जिस जगह पर वर्क कर रहे हैं वहां पर लाइट भी होनी चाहिए प्रॉपर, प्रॉपर एयर का वेंटिलेशन भी होना चाहिए, प्रॉपर आपको पानी भी मिलना चाहिए, आपको ब्रेक भी मिलना चाहिए खाने के लिए, वहां पर सुसु पोटी के लिए टॉयलेट भी होना चाहिए, विमेन्स के लिए अलग, मेंस के लिए अलग, है ना। इनको ह्यूमन कंडीशंस बोलते हैं। अगर कोई इसको नहीं फॉलो करता तो गवर्नमेंट उसके ऊपर जुर्माना लगाती है, है ना, एक्ट बनाते हुए। तो इस तरीके की पॉलिसीज हैं आज के टाइम में आपको सब कहीं देखने को मिलेंगी। ठीक, चलिए आगे चलें, नेक्स्ट चलते हैं। To ensure a living wage, a decent standard of life and social and cultural opportunities for all workers, निर्वाह मजदूरी और सामाजिक सांस्कृतिक अवसर। इसके लिए आप देखना कि एक न्यूनतम मजदूरी, मिनिमम वेजेस का नाम आपने सुना होगा, न्यूनतम मजदूरी, मजदूरी सुना है आपने नाम की नहीं सुना? मिनिमम वेजेस इसको बोला जाता है, मिनिमम वेजेस। जैसे मान लेते हैं दिल्ली का मैं आपको एग्जांपल देता हूं, दिल्ली में आप कोई भी काम करें जिसको लोग कहते हैं कि भैया ये सबसे स्टार्टिंग पॉइंट वाला काम है, बेसिक सबसे बिल्कुल बिगिनिंग वाला काम है, अगर वो भी करोगे तो एक पर्टिकुलर उन्होंने फिक्स कर रखा है कि भाई सेवनटीन एटीन या ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज शायद कुछ है कि भैया ये ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे पर मंथ, इससे कम में आप काम नहीं करवा सकते। हर स्टेट में भी मिनिमम वेजेस फिक्स हैं हर वर्क के लिए, मजदूरी के लिए। मजदूरी की बात कर रहे हैं, जैसे कि मान लेते हैं कि मनरेगा के अंडर में कई लोग काम कर रहे हैं, है ना, कई लोग पिट साफ करने के लिए, खुदाई के लिए काम कर रहे हैं, तो मिनिमम वेजेस उनकी फिक्स है कि भैया साढ़े तीन सौ चार सौ रुपए मिलेंगे एक दिन के काम के लिए, मिलने ही मिलने हैं, इससे कम नहीं दे सकते, है ना। तो इस तरीके की पॉलिसीज गवर्नमेंट बनाती है, तो उसके लिए उसको डायरेक्शन कहां से मिली? उसको डायरेक्शन यहीं से मिली। ठीक है मेरा दोस्त, चलिए तो ये थे मेनी बेसिक बेसिक से। To take steps to secure the participation of workers in the management of industries, उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों को भाग, तो मजदूर यूनियन का नाम आपने सुना होगा, इस तरीके की मजदूर यूनियन बनने लगी। प्राचीन टाइम में फिल्में देखी होंगी आपने, अमिताभ बच्चन टाइप की फिल्में या जितेंद्र टाइप की फिल्में, तो वो यूनियन लीडर होते हैं ना, विजय, है ना, लाइन वहीं से चखट ना, लाइन वहीं से शुरू होती है जहां हम खड़े होते हैं, हैं? हाँ, मतलब वहीं से लाइन शुरू होती है जहां पर हम खड़े होते हैं, बिल्ला नंबर सात सौ छियासी, विजय वगैरह वगैरह इस तरीके से नाम से। तो लेबर यूनियन आपने देखी होगी कि वो डायरेक्ट कंपनी का जो मैनेजमेंट है उनके साथ मिलकर के डिसीजन में पार्टिसिपेट करते हैं कि क्या रूल रेगुलेशन होने चाहिए, क्या रूल रेगुलेशन नहीं होने चाहिए, है? ठीक है। तो इन सब चीजों के लिए भी डायरेक्शन कहां से आए? यहीं से आर्टिकल 43 ए बाद में एड ऑन हुआ, पहले नहीं था, बाद में एड ऑन हुआ, अमेंडमेंट के बाद हुआ, लेकिन चीजें तो वही है। कहने का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, चीजें क्या थी, डायरेक्शन यहां से मिला गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने एक्ट किया, गवर्नमेंट ने कोशिश की, ठीक है, लेबर जो मजदूर यूनियन है उनके माध्यम से उनको भी पार्टिसिपेट करने का चांस दिया। आज देखना कि बड़ी बड़ी कंपनीज जो है अपने लेबर्स को अपना वो देती हैं, शेयर देती हैं। बहुत सारी कंपनीज देखो प्राइवेट सेक्टर में भी जब वो एस्टेब्लिश होती है तो अपने सारे वर्कर्स को अपना अपना एक एक थोड़ा थोड़ा शेयर दे देती हैं, उनको पार्टिसिपेट बना लेती हैं। ये चीज तो ये सारी यहां से हुई।
ठीक है, पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा करना तथा लोक स्वास्थ्य का सुधार करना, to raise the level of nutrition and the standard of living of people and improve public health. इसके लिए भी सरकार, गवर्नमेंट जो समय समय पर बहुत सारी पॉलिसीज चलाती है। एक एग्जाम्पल से मैं अगर आपको बताऊं तो वही सेम आईसीडीएस वाली, आईसीडीएस जो पॉलिसीज थी 1975 से जो चलती आई, उससे ये चीजें हुई। इसके साथ साथ मिड डे मील का नाम आपने सुना होगा, मिड डे मील नाम सुने? मिड डे मील, स्कूल के अंदर सभी बच्चों को हेल्दी न्यूट्रिशन, हेल्दी खाना मिले, प्रोटीन मिले प्रॉपर, तो उसके लिए खाना देना, रेगुलर दोपहर का खाना, अपर अपराह्न भोजन योजना जिसको कहा जाता है, इस चीज के लिए, है ना, लोक स्वास्थ्य का सुधार करना। अगर हम बात करते हैं पब्लिक हेल्थ, तो इसके लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स गवर्नमेंट बनाती है, पब्लिक हेल्थ सेंटर्स जो है वो बनाती है अलग अलग गांवों में, रूरल एरियाज में, अलग अलग जगहों पर। तो ये सारी की सारी चीजें इन्हीं से निकल करके आती हैं। अब हम चलते हैं गांधीवादी सिद्धांत पर, गांधीयन प्रिंसिपल्स पर। तो गांधीयन प्रिंसिपल्स को हम कोशिश करते हैं, जाने से पहले आपके हाउस द जोश जान ले जरा, हाउस द जोश जिंदा है कि नहीं? हाउस द जोश, अरे जोश होना चाहिए, अंदर भरा होना चाहिए। और क्लासेस का टाइमिंग नोट कर लो मेरे दोस्त, दो टाइम क्लास होती है, एक बाइलिंगुअल होती है, ठीक है, बाइलिंगुअल, बाइलिंगुअल क्लास होती है कितने बजे? ये होती है सिक्स पी एम पर डेली। दूसरी जो है वो हिंदी माध्यम की क्लास होती है, हिंदी मीडियम की, हिंदी माध्यम, हिंदी माध्यम की क्लास जो होती है वो होती है नाइन पी एम पर डेली। आज रात में नौ बजे है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, सारे पीडीएफ डाल रखे हैं मैंने, अनअकैडमी का ही टेलीग्राम चैनल है, उसका नाम सुन लीजिए बड़े ध्यान से, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। ठीक, एकता कपूर के सीरियल की तरह बोलना पड़ता है ऐसे, जो वो आते ना क्या क्या ऐसे, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, इस तरीके से। वो टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे, सब पीडीएफ डाला हुआ है कंप्लीट, हर तरीके की एनसीईआरटी, हर तरीके की बुक्स आपके लिए फ्री में अवेलेबल है। वो मेरी तरफ से एक गिफ्ट है मेरे सारे स्टूडेंट्स को, प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स, कि कम से कम बुक्स तो मैं फ्री में दे दूं, तो जो फ्री में दे सकता हूं मैं अपनी तरफ से दे देता हूं, कोई भी नहीं देगा, कहीं पर भी नहीं मिलेंगी। उस टेली अपने उस टेलीग्राम चैनल पर आपको सब कंप्लीट फ्री मिल जाएंगे, ठीक है, पीडीएफ सारी की सारी पीडीएफ मिल जाएंगी फ्री में, ज्वाइन कर लेना। क्लासेस का नोटिफिकेशन भी आपको वहीं पर मिल जाएगा, और क्लास शुरू होने से पांच मिनट पहले मैं टेलीग्राम पर लिंक शेयर कर देता हूं, उस पर लिंक आया मतलब क्लास होगी, हंड्रेड परसेंट क्लास होगी। लिंक नहीं आया तो मतलब समझना कि गड़बड़ है, कुछ तो लोचा है दया, क्लास होगी कि नहीं होगी, नहीं होगी, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल को देखते रहना है, लाइक शेयर करते चले जाना है, और जब भी अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करें, कभी भी ज्वाइन करें, अगर आप चाहते हैं कि आपको एक टीचर गाइड करे, कोई मैनेजर असिस्टेंट के बिना, टीचर से डायरेक्ट बातचीत हो और टीचर खुद पर्सनली गाइड करे आपको, तो अनअकैडमी का कोर्स जब भी ज्वाइन करें, ये रेफरल कोड याद रखिए, ये अपना अपना लगाना है, ठीक है, ये लगाना है L Y L I V E, L Y live, ये कोड अप्लाई करना, ठीक। फिर आपकी जिम्मेदारी पूरी मेरी, मैं आपको प्रॉपर गाइड करूंगा कि कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कब करना है, कब क्या नहीं करना, थ्रू आउट योर एग्जाम की प्रिपरेशन। और इसके लिए पहले चेक कर लेना है बात करके सबसे, है ना, पहले बात करके चेक कर लेना है कि बात हो रही है कि नहीं। अगर टीचर से बात ही नहीं हो रही तो फिर तो कोई कितना भी बोले पर्सनल गाइडेंस नहीं मिलने वाली। लेकिन अगर कोई बोल रहा है कि पर्सनल गाइडेंस दे रहे हैं तो बात करके देख लेना है पहले, ठीक है। तो मेरे से डायरेक्ट बात आप सबकी होती है, हमेशा मेरे से ही होती है, मैं ही करता हूं बात आपसे। थोड़ा सा कई बार टाइम लग जाता है, अगर रिस्पॉन्स नहीं मिले तो वेट कर लेना, 24 घंटे के अंदर अंदर मेरी तरफ से वापस रिस्पॉन्स आपके पास आएगा ही आएगा, हमेशा आएगा, ठीक है। तो जब भी कोर्स ज्वाइन करें, क्लासेस आपको सारे टीचर्स की मिलने वाली है अनअकैडमी पर, जितने भी टीचर्स पढ़ाते हैं सबकी क्लास मिलेगी, लेकिन गाइडेंस मैं कर सकता हूं, मैं दे सकता हूं एल वाई लाइव कोड लगाने के बाद। ये कोड लगाना तो मैं आपकी जिम्मेदारी मेरी मान करके चलिए, हर स्टेप पर आपके साथ में हूं, हर चीज में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं उठाऊंगा। एल वाई लाइव आपकी सफलता का कोड, ठीक है, code to success L Y live. Thank you Manisha, Sushant, जिन दोनों दोस्तों ने हमारा रेफरल कोड लिख करके भेजा, दोनों को थैंक यू। और भी जितने भी हमारे दोस्त हैं, अगर जरा लिख करके बताइए रेफरल कोड क्या है, रेफरल कोड कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिख करके बताइए, कमेंट बॉक्स में हमारा रेफरल कोड क्या है, एल वाई लाइव, जल्दी से बताइए। तो आपको पूरा प्रॉपर हम हमेशा गाइड करते रहेंगे। जितने भी हमारे प्यारे मित्र हैं, प्यारे दोस्त हैं, थैंक यू आप सबको, बेस्ट विशेष, ईमानदारी से पढ़िए। आप सबको पूरा सपोर्ट हमारी तरफ से जितना भी हो सकता है वो मैं अपनी तरफ से देता हूं। कोई भी गाइडेंस चाहिए वो भी आपको मिलती है, साथ ही आपको किसी भी तरीके की हेल्प चाहिए आप बिल्कुल आइए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां पर आपको सब कुछ मिल जाएगा, सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। अनअकैडमी का खुद का टेलीग्राम चैनल है, नाम सुन लीजिए, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। फिर से सुन लीजिए टेलीग्राम चैनल का नाम, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। जाइए और ज्वाइन कीजिए, वहां पर आपको हमारी सब डिटेल्स मिल जाएंगी, ठीक है। Very good, very good, very good, thank you, thank you आप सभी दोस्तों को, हमारे जितने भी प्यारे मित्रों ने जितने भी नाम लिए, मैं भी आपको एक बार नाम जरूर बोल देता हूं जिन्होंने भी एल वाई लाइव लिख करके भेजा। तो हमारे दोस्त हैं फैज खान, थैंक यू दोस्त, Ritesh, Rituraj, Kajal, Bhupendra, Siya, Jitendra, thank you, thank you सबको, इम्तियाज, सौम्या, सुहेल, ऋतुराज, सुहेल, रितेश, एम लोकेश, आकाश, लेखराज, राजरतन, सुशांत, दादा साहू, वेलकम, वेलकम सबको, वेलकम सबको, थैंक यू दोस्त, सबको thank you. Kajal, Lokesh, rocking star, आसिक, सोनम, रितेश, ऋतुराज, सबको thank you. Sushant, Shweta, Jitendra, Rajratan, Ruby, जिन लोगों का भी नाम नहीं ले पाया, मिस हो गया, उनके लिए मैं माफी चाहूंगा। Lion Z gaming, Smita, Sonam, सबको thank you, सबको thank you. ठीक है, चलिए, गॉड ब्लेस यू ऑल। अच्छे से पढ़ो, ईमानदारी से मेहनत करो, लाइक शेयर करते चले जाना है, क्लासेस को लाइक शेयर जरूर करना है, छोड़ना नहीं है। आप लोग फैलाओ यार सब कहीं, आप ही हो हमारे दोस्त, आप लोग तो आप सबके लिए हम फ्री में सब पीडीएफ डाला हुआ है टेलीग्राम पर, सारी क्लासेस सब नोट्स सब फ्री, फ्री में दे दिए, तो कम से कम आपका भी जिम्मेदारी बनता है कि आप भी उसको शेयर करो, खूब जगह क्लासेस को शेयर कर दें, हर जगह पर शेयर करें। ठीक है, क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करके बताया करें। और रात में 9 बजे मिलिए, हिंदी मीडियम की क्लास होगी, M Laxmikanth का चैप्टर नंबर 80 वहां पर चल रहा है, उसमें हम आपसे जुड़ेंगे। तब तक के लिए हमारी तरफ से बेस्ट विशेष शुभकामनाएं। LYLIVE रेफरल कोड याद से लगाते चले जाने, जब भी कोर्स ज्वाइन करें इसको लगाना, मैं आपको श्योरिटी से गारंटी से बोल रहा हूं, पर्सनली प्रॉपर गाइडेंस मिलेगी, चेक कर लेना पहले एक बार बात करके श्योरिटी के साथ। ठीक है, तो आप सबको मेरी तरफ से शुभकामनाएं, आप सबको बेस्ट विशेष, आप सबको जय हिंद, जय भारत, लेट्स क्रैक इट।